हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 का ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को देखने वाले हैं। पूरे बुक के अंदर में कितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स को आपको पढ़ना चाहिए, कौन से टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट और एग्जाम में आ सकते हैं, कौन से टॉपिक रिपीटेड टॉपिक हैं जो हर बार एग्जाम में पूछे गए हैं, इसके बारे में इस वीडियो के अंदर में हम डिस्कस करने वाले हैं। जो आज का हमारा वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आपका फर्स्ट दिसंबर से एग्जाम शुरू है और पहला जो एग्जाम है आपका MHI-01 का ही रहने वाला है। हमारी वीडियो थोड़ी लेट आ रही है, बट ऑलरेडी हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियोस MHI-01 से रिलेटेड डली हुई है। अगर आप उनको देखते हो तो वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। मैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ वीडियो भी रिकमेंड करूंगा जिसको अगर आप देखोगे तो अगर आपने साल भर नहीं भी पढ़ा होगा ना तो भी आपका सिलेबस ऑलमोस्ट 90% कवर हो जाएगा और उसका इंपैक्ट आपको एग्जाम में भी देखने के लिए मिलेगा। अगर आप उस वीडियो को सही तरीके से फॉलो करते हो, जो भी चीज़ें बताई गई हैं उस वीडियो के अंदर में सही तरीके से करते हो तो आपके नंबर भी अच्छे आएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। इस वीडियो का हमारा पैटर्न ये रहेगा कि हर एक चैप्टर के अंदर में कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है इसके बारे में हम बात करेंगे। थोड़ा सा टॉपिक को भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे जिससे आपका टॉपिक भी क्लियर होता जाए। और अगर आप सेल्फ स्टडी करने जा रहे हो तो आपको पूरा बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगा, आपको ऑलरेडी टॉपिक पता होगा कि इस बुक के अंदर में, इस चैप्टर के अंदर में ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तो आप डायरेक्टली उस टॉपिक पे फोकस कर पाओगे और अच्छे से टॉपिक को कवर कर पाओगे। तो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं अपना पहला चैप्टर है, ये यहाँ पे हम चैप्टर वाइज पढ़ने वाले हैं। टोटल यहाँ पे 32 या 34 चैप्टर आते हैं MHI-01 के अंदर में, जिस बुक का नाम है आपके प्राचीन और मध्ययुगीन समाज। ठीक है, यहाँ पे हम बात करते हैं कि जो स्टार्टिंग से लेके जो मिडाइवल टाइम पीरियड का जो सोसाइटी था वो किस प्रकार से ग्रो हुआ, किस प्रकार से विकसित हुआ, इसके बारे में हम बात करते हैं। उसके कल्चर, उसके रहन सहन किस प्रकार का था, उसका जीवन व्यापन करने का तरीका क्या था प्राचीन से मध्ययुगीन समाज के बीच में, उसको हम यहाँ पे बात करते हैं। तो हमारा पहला चैप्टर, यहाँ पे हम चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, आपके बुक में यूनिट में दे रखा है कि यूनिट वन के अंदर में इतने चैप्टर आते हैं, यूनिट टू के अंदर में इतना चैप्टर आते हैं, तो हम उस तरीके से नहीं पढ़ने वाले, हम यहाँ पे डायरेक्ट चैप्टर के अंदर में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमारा पहला जो चैप्टर आता है जिसका नाम है शिकार और संग्रहण। शिकार और संग्रहण का मतलब सिंपल सिंपल आप सभी को पता है, शिकार मतलब जानवरों का शिकार करना, संग्रहण मतलब जो भी कंदमूल के फल थे उसको इकट्ठा करना। आप अगर जो आरंभिक मानव थे उनको स्टडी करोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि जो आरंभिक मानव का जीवन व्यापन का तरीका था शिकार और संग्रहण पे ही आधारित था स्टार्टिंग के अंदर में। धीरे धीरे वो पशुपालन की ओर बढ़े, कृषि की ओर बढ़े और बाद में आगे चल के उनका विकास हुआ। इस तरीके से नॉर्मली उनका विकास का क्रम देखने के लिए मिलता है। तो इस चैप्टर के अंदर में एक टॉपिक आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि होमोनिड से लेकर जो होमोसेपियंस तक का होने वाला क्रमिक विकास का जो क्रम है ना, उसको पूछा जाता है। नॉर्मली क्रमिक विकास पूछा जाता है कि मानव का विकास हुआ कैसे। जो आज का मानव है, जिस स्वरूप में आप हो, मैं हूं, बाकी लोग हैं, उसको हम आधुनिक मानव कहते हैं, चिंतनशील मानव कहते हैं। ठीक है, आधुनिक मानव जो आज का मानव है ना, आधुनिक मानव, वो चिंतनशील मानव के तौर पे जाना जाता है, जो जिसके पास सोचने की शक्ति है, वो सोच सकता है, वो चिंतन कर सकता है, किसी के बारे में मतलब समझ सकता है कि क्या चीजें क्या नहीं है, उसके पास सोचने समझने की शक्ति होती है।
उससे पहले के जो मानव हुआ करते थे ना, उनके अंदर में समझने की शक्ति कम थी, ठीक है। इसको अगर हम हिस्ट्री के लैंग्वेज में देखें, साइंस के लैंग्वेज में कहें, कहें तो इसको हम होमोसेपियंस कहते हैं या होमो होमो होमोसेपियंस सेपियंस के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे इसका नाम हिस्ट्री के अंदर में इस नेम से हम यूज करते हैं। जो आधुनिक मानव है ना, आज का हमारा चिंतन से मानव, उसको हम होमोसेपियन सेपियंस बोलते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे जो आधुनिक मानव किस तरीके से बना, उसका क्रमिक विकास किस प्रकार से हुआ। पहले इस तरह का नहीं था, पहले जो मानव था वो चार पैर पे चलता था। आपने पर देखा होगा जो आदि मानव का पूरा अगर आप डायग्राम देखोगे, कई बार आपने बचपन से देखा होगा, जिसमें आपको समझ में आता है पहले बंदर से कैसे कैसे विकसित हुआ, तो वहां पे उसका क्रमिक विकास किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। और सिंपल सा क्वेश्चन ही आ जाएगा, होमोनिड से लेकर होमोसेपियंस तक का होने वाला क्रमिक विकास को समझाइए, या जो मानव का क्रमिक विकास का क्या प्रक्रिया थी उसको समझाइए, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन बनकर आता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी चैप्टर के अंदर में एक और टॉपिक रहता है, जो टॉपिक रहता है कि लोगों का, जो आरंभिक लोग थे, जो आरंभिक मानव था, उसका जीवन व्यापन करने का तरीका क्या था, किस तरीके से वो जीवन व्यापन करता था। ये एक क्वेश्चन करके आ जाता है कि जीवन व्यापन का तरीका बताओ कि किस तरीके से आरंभिक मानव जीवन व्यापन करता था, एक क्वेश्चन रहता है। या औजारों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, ठीक है। यहाँ पे तीन टॉपिक रहते हैं पहले वाले चैप्टर के अंदर में, पर दो टॉपिक उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे हम एक टॉपिक को लेकर चले तो क्रमिक विकास का, कि क्रमिक विकास हुआ किस प्रकार से, ठीक है, समझ में आता है। बढ़ते अगले चैप्टर की ओर, चैप्टर नंबर टू, जहां पे हम बात करते हैं पशुपालक, ठीक है, और खाना बदोश समाज के बारे में आपका चैप्टर है पशुपालक खाना बदोश। पशुपालक होता क्या है? तो पशुओं को पालने वाला। खाना बदोश क्या? एक तरह का घूमतू प्रजाति जो एक जगह स्थिर रहकर नहीं रहता है, उसके पास कोई स्थायी निवास नहीं रहता है, वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करता रहता है, ठीक है। एक जगह फिक्स होकर उसका कोई परमानेंट एड्रेस नहीं है। अगर कोई पूछेगा ना कि भैया मैं आपके घर पे कुरियर भेज रहा हूँ, गिफ्ट भेज रहा हूँ दिवाली के था, तो बताओ क्या एड्रेस है, तो उसके पास कोई एड्रेस नहीं है। जो भी खाना बदोश होते हैं वो घूमतू प्रजाति के होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं। भारत के अंदर में बंजारा प्रजाति के बहुत सारे लोग दिख जाएंगे, राजस्थान मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, अलग अलग जगह से बिलोंग करते हैं, जो बंजारा कम्युनिटी से आते हैं, ठीक है। खाना बदोश की जिंदगी जीते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते रहते हैं, कोई परमानेंट एड्रेस नहीं रहता है, स्थायी निवास नहीं रहता है। तो पशुपालक खाना बदोश के बारे में इस चैप्टर के अंदर में आपको पढ़ना होता है। इस चैप्टर की अगर आप बात करोगे तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, यहाँ पर हम दोनों को देखते हैं, दो टॉपिक आते हैं पर दोनों में से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है जो कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। पहला टॉपिक ये रहता है कि पशुओं को पालतू बनाने का विवरण क्या है। अब देखो आज के समय में आप देखोगे किसी भी किसान को उठा लो तो उसके घर में भेड़ बकरी गाय पल रही है, ठीक है, नॉर्मल भेड़ बकरी गाय पाला जाता है। तो ऐसा तो था नहीं डायरेक्ट जैसे ही इंसान का उद्भव हुआ, जैसे ही वो होमोसेपियंस सेपियंस बने और डायरेक्ट उसने गाय पालना शुरू कर दिया, ठीक है, ऐसा था नहीं भैंस पालना शुरू कर दिया। तो किस तरीके से पालतू बनाया गया जानवर, पहले किस जानवर को पालतू बनाया गया, प्रोसेस किस तरह से आगे बढ़ा, और पहले जिस जानवर को पालतू बनाया गया तो क्या रीजन था उस जानवर को पालतू बनाने का, ये सब कुछ आपको यहाँ पे स्टडी करना रहता है। तो यहाँ पे हम पढ़ते हैं कि पशुओं को पालतू बनाने का विवरण क्या है, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आ जाता है। तो ये कुछ खास तो नहीं रहता, पर आपको थोड़ा सा कवर करके चलना है कि कई बार एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए तो आप उसको बता सको। पर पीछे कई बार रिपीट किया गया ये वाला सेकंड वाला क्वेश्चन, ये आप इसको इंपॉर्टेंट में मार्क करके चल सकते हो कि पशुपालक खाना बदोश की अर्थव्यवस्था क्या है, ठीक है, जो पशुपालक लोग हैं उनका जीवन व्यापन करने का तरीका किस प्रकार का है, किस प्रकार से उनकी अर्थव्यवस्था बढ़ती है, अर्थव्यवस्था है क्या, क्या किस प्रकार की उनकी निर्भरता है। अब देखो, खाना बदोश जो लोग हैं वो क्या करते हैं कि उन्होंने भेड़ बकरी गाय पाल रखा है, तो वो किसानों से डील करते हैं। किसानों को उन्होंने मांस दिया, बाकी चीजें दी, तो किसानों से उसके बदले में अनाज लिया। तो उनके अर्थव्यवस्था का सोर्स क्या है, किस तरीके से वो व्यापार करते हैं, किस प्रकार से वो विनिमय करते हैं, ठीक है, बार्टर सिस्टम का उपयोग करते हैं, उन सभी का यहाँ पे आपको डिटेल देना होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो जो टॉपिक इस पूरे सीरीज के अंदर में ना इंपॉर्टेंट रहेगा ना, उसको मैं अलग से मार्क करवाता जाऊंगा, आप उसको जरूर नोट डाउन करिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। ऑलमोस्ट मैं कहूँ तो वीडियो बड़ी बनने वाली है, क्योंकि यहाँ पे मैंने साठ से ज्यादा टॉपिक को पॉइंट आउट करके चल रहा हूँ कि सिक्सटी टॉपिक आपके पास रहे और सिक्सटी में से ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस टॉपिक मैं अलग से आपको दूं, जिससे ये टॉपिक आपको समझ में आए कि ये वाला चीज इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। और यहाँ पे एक रिक्वेस्ट ये भी करूंगा कि अगर अभी तक आपने The E Nub का मेंबरशिप नहीं ले रखा है तो मेंबरशिप जरूर लें। अगर आप मेंबरशिप लेते हो तो आपको लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर का वीडियो का बेनिफिट मिल पाएगा, क्योंकि कुछ हमारी वीडियोज हैं वो मेंबरशिप के अंदर आती हैं, जहां पे आपको लास्ट फाइव ईयर का जो वीडियो है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर में हमने लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो सोल्व करवाई है। हर एक साल में दो क्वेश्चन पेपर आते हैं, दो बार एग्जाम होता है IGNOU के अंदर में। टोटल दस क्वेश्चन पेपर को हमने सॉल्व करवाया है। दस क्वेश्चन पेपर मतलब मान के चलो सौ से ज्यादा क्वेश्चन पेपर, उसमें सौ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया गया है और हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के बाद आपको ये समझाया गया है कि क्वेश्चन का पैटर्न कहां पे चेंज हुआ, पीछे वाले क्वेश्चन के अंदर में इसका पैटर्न क्या था, आगे आने वाले क्वेश्चन के अंदर में पैटर्न क्या होगा और क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, पैटर्न आपको समझ में आएगा। कौन सा क्वेश्चन मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन कौन सा है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है ये भी आपको समझ में आएगा, ठीक है, जिससे आपका तैयारी बहुत अच्छे तरीके से हो पाएगा। कुछ टिप्स भी दी गई हैं, आपको सॉल्व करवाया गया पूरे क्वेश्चन पेपर को। डेढ़ दो घंटे की वीडियो है और बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। जब मैंने ये वीडियो बनाया था ना, उसके बाद अगर आप कमेंट बॉक्स को देखोगे तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल रहा है। लास्ट टाइम में ब्रह्मास्त्र के तौर पे काम करता, तो मैं सजेस्ट जरूर करूंगा कि जो भी स्टूडेंट अभी तक हमारे The E Nub का मेंबरशिप नहीं ले रखे हैं वो ले लें, जिससे आप उन वीडियो का भी बेनिफिट उठा सके। मेंबरशिप के लिए आपको ज्यादा पे करने की जरूरत नहीं है, फिफ्टी नाइन रुपीज का मेंबरशिप और नॉर्मली आप इतना तो खर्च ऐसे ही कर देते हो, पता भी नहीं चलता, तो आप उसको लेकर उसका यूज कर सकते हैं। चलिए, यहाँ पे हर सब्जेक्ट का जो भी आपके सब्जेक्ट है ना, MHI-01 से लेकर सभी सब्जेक्ट का आपको लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस मिल जाएंगे उनकी प्लेलिस्ट के अंदर में, डायरेक्टली आप उनको जाकर देख सकते हैं। और ये वाला वीडियो भी आपका मेंबरशिप के अंदर में ही जाने वाला है, तो इसके लिए भी आपको देखना पड़ेगा, कुछ दिन के लिए ऑन रहेगा, बाकी मेंबरशिप में ही जाएगा ये वाला वीडियो भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा सेकंड चैप्टर क्लियर होता है, थर्ड चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। थर्ड चैप्टर के अंदर हम बात करते हैं कृषि की ओर संक्रमण के बारे में। कृषि की ओर संक्रमण हुआ कैसे? अब देखो, आरंभिक मानव स्टार्टिंग से तो था नहीं कि कृषि कर रहा है। सबसे पहले वो आरंभिक मानव ना शिकार और संग्रहण पर अपना जीवन व्यतीत किया, ठीक है, शिकार करता था छोटे जानवरों का, संग्रहण करता था, कंदमूल के फल इकट्ठा कर लिया जंगल में। उसके बाद वो पशुपालक खाना बदोश का जीवन व्यतीत करने लगा, पशुपालक बना, कुत्ते को पाला, सुअर को पाला, भेड़ बकरी की ओर बढ़ा, ठीक है, वो पशुपालक खाना बदोश का जिंदगी व्यतीत करने लगा और धीरे धीरे वो कृषि की ओर अग्रसर हुआ, कृषि के अंदर में उसका संक्रमण हुआ, ये देखा जाता।
अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बनकर आता है कि भैया यूरोप के अंदर में कृषि का आरंभ किस प्रकार से हुआ, ठीक है, या मैक्सिको और अमेरिका के अंदर में कृषि का आरंभ किस प्रकार से हुआ। ये दो टॉपिक रहते हैं, कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, पर ये टॉपिक हर बार ये नहीं है कि यूरोप के अंदर में कृषि का आरंभ क्या हुआ या मैक्सिको और अमेरिका के अंदर में कृषि का आरंभ हुआ, ये ऐसा करके नहीं बन के आता है। नॉर्मली पूछा जाता है कि कृषि का संक्रमण, कृषि के अंदर में संक्रमण किस प्रकार से हुआ, मानव कृषि की ओर अग्रसर किस प्रकार से हुआ, इस तरह से क्वेश्चन यहाँ पे पुटअप किया जाता है। तो आपका आंसर जो बनेगा ना, इसके इर्द गिर्द बनना है कि यूरोप के अंदर में कृषि का आगमन किस प्रकार से हुआ, एशिया के अंदर में कृषि का आगमन किस प्रकार से हुआ, क्या प्रमाण मिलता है कृषि को लेकर, इसके बारे में आप बताओगे। अब देखो यहाँ पे अगर कृषि का प्रमाण देखोगे ना तो एक चैन बनता है। सबसे पहले आप उसको चैन को समझना पड़ेगा। चैन होता क्या है, तो लिंक किस तरह से बन रहा है, एक दूसरे से इंटरलिंक कैसे करता है। तो जो आरंभिक मानव का उद्भव हुआ है, यहाँ पे उद्भव हुआ आरंभिक मानव का, तो आरंभिक मानव शुरू में जो स्टार्टिंग में क्या करता था, शिकार और संग्रहण पर निर्भर था। शिकार करने के लिए जो औजार उसने बनाए, औजार क्या थे, वो बड़े भारी थे, ठीक है, औजार जो थे बहुत भारी थे, बड़े थे, तो उन औजारों से सही तरीके से शिकार नहीं हो पाता था। छोटे जानवरों का शिकार करते थे, जो पाषाण के औजार बनाए थे पत्थरों के वो। पर समय के साथ में क्या हुए, औजार अपग्रेड हुए, ठीक है, मॉडिफाई हुए, अपग्रेड हुए, और हल्के औजार होते चले गए, धारदार औजार होते चले गए, जिससे वो बड़े जानवरों का भी शिकार करने लगे। अब शिकार को खोजने के लिए, अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए उन्होंने कुत्तों को पालना स्टार्ट किया। कुत्ते को पालने में उनको ज्यादा खर्चा नहीं लगता था, तो पशुपालन की जिंदगी वहां पे स्टार्ट हो जाती है। कुत्तों को, सुअर को पालना स्टार्ट किया। फिर जब वो खाना बदोश की ओर अग्रसर होते हैं ना, जब एक जगह पे खाना खत्म हो गया, भोजन खत्म हुआ, तो दूसरा जब जगह जाते हैं ना, शिफ्ट होते हैं, तो उन्होंने उन रास्ते के दौरान में एक जगह से दूसरे जगह ट्रेवल करने के दौरान में जब खाना बदोश का जीवन व्यतीत कर रहे थे वो, तो उन्होंने भेड़ बकरी जैसे जानवरों को पालतू बनाना स्टार्ट किया। भेड़ बकरी को पालतू बनाने का बेनिफिट क्या होता था कि जब दूध चाहिए दूध ले सकते हैं, ठीक है, उनका ऊन का भी यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ क्या होता था तो उनको मारकर खाया भी जा सकता था, अपना भोजन का भी जीवन व्यापन के तौर पे उसको माना जाता था। और साथ ही साथ क्या होता था कि कई बार वो क्या करते थे, जो अलग समुदाय होते थे उनको बेच भी दिया करते थे, बार्टर सिस्टम के तौर पर उनको एक्सचेंज भी किया करते थे। तो इस तरीके से भेड़ बकरी यहाँ पे खाना बदोश का शुरुआत होता है। पर धीरे धीरे मान लो कुछ उसमें से जो ग्रुप था वो टूटता चला गया और वहां पे रुक कर वहां पे कृषि करना आरंभ किया। कृषि करना, और कृषि मतलब ये भी नहीं होता था कि भैया अचानक से उसके मन में किया कि आज ना हम यहाँ पे गेहूं बोएंगे और गेहूं के लिए पूरा खेत में जोत के बो दिया, ऐसा कुछ नहीं होता था। कृषि के लिए भी धीरे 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 प्रोसेस रहा होगा, सालों लाखों सालों के बाद वहां पे परिवर्तन दिखा गया होगा, तब वहां पे जाकर ये चीजें हुई। ये जितना भी प्रोसेस मैं बता रहा हूँ ना, यह नहीं था कि आज ये हुआ कल ये हुआ परसों ये हो गया, अचानक से ऐसा कुछ नहीं तब्दील हुआ, बदला नहीं। यहाँ पे बदलने का जो प्रोसेस है ना वो एक लंबा परिवर्तन का दौर माना जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे दो टॉपिक आते हैं, दोनों टॉपिक के अंदर में जो मेन टॉपिक आपका रहेगा कि कृषि की ओर संक्रमण किस प्रकार से हुआ, ये पूछा जाता है, ठीक है, ये आपको करना होगा। यहाँ पे अगला जो हमारा टॉपिक चैप्टर आता है, चैप्टर नंबर फोर, जहां पे हम बात करते हैं नवपाषाण क्रांति के बारे में। नवपाषाण क्रांति है क्या भाई? इसके अंदर में दो टॉपिक बनकर आते हैं, दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है। पहला टॉपिक आपका आता है कि पूरा पाषाण जो परिवर्तित पूरा पाषाण जो काल है, पूरा पाषाण युग के जो औजार थे और परिवर्तित नवपाषाण के औजार थे, उन दोनों के अंदर में डिफरेंस क्या है। दोनों के औजार के अंदर में कंपैरिजन करना है, तुलना करना है कि पूरा पाषाण के औजार किस प्रकार के थे और परिवर्तित नवपाषाण के औजार किस प्रकार के हैं, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आता है कि नवपाषाण समाज और पूरा पाषाण समाज किस प्रकार का था, किस प्रकार से समाज का विकास हुआ, विकास चक्र किस प्रकार का था, ये यहाँ पे डिस्कस करोगे। दोनों के अंदर में ना एक विकास के प्रक्रिया को हम समझ कर समझना है और कंपेयर करना है कि फर्स्ट सेकंड दोनों के अंदर में क्या चीजें थी। अब देखो यहाँ पे अगर मैं पूरा पाषाण समाज के बारे में बात करूं या औजार के बारे में बात करूं, तो जो पूरा पाषाण के औजार थे ना, पूरा मतलब क्या पुराना, पाषाण मतलब पत्थर, पुराने पत्थरों का जो सम, पूरा टाइम पीरियड चल रहा था ना, उस समय औजार बड़े बड़े बनते थे, भारी बनते थे, उतने धारदार नहीं थे, उतने नोकीले नहीं थे, उतने यूजफुल नहीं थे, उतने सक्सेसफुल औजार नहीं थे, उनकी रेटिंग, सक्सेस रेटिंग बहुत कम मानी जाती है। ठीक है, अगर आप कभी नेशनल म्यूजियम जाओगे ना तो वो औजार भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हो तो आपको नेशनल म्यूजियम जरूर विजिट करना चाहिए दिल्ली का, बहुत आपको जानकारी वहां पे देखने के लिए मिलेगा। आप इन टॉपिक से अपने आप को रिलेट कर पाओगे कि किस तरह से क्या चीजें चली गई है, किस तरह से क्या चीजें था, वो आपको समझ में आएगा। ठीक है, पहला चीज। अगर आप बात करो परिवर्तित नवपाषाण काल के बारे में, तो नवपाषाण मतलब नए पत्थरों का युग था, जहां पे जो औजार बन रहे थे वो हल्के बनने लगे, धारदार बनने लगे, फलकदार बनने लगे, जिसमें पूरा जो धार होता था बहुत तेज होता था, शिकार करना आसान हो गया उन औजारों से। तो यहाँ पे परिवर्तन देखा गया। तो दोनों के अंदर में क्या डिफरेंस था वो आपको बताना है। सेम तरह से आपको नवपाषाण और पूरा पाषाण काल के बारे में कि क्या डिफरेंस हुआ। तो यहाँ पे नवपाषाण का अगर आप बात करोगे ना तो वो पूरा पाषाण के मुकाबले में थोड़ा विकसित समाज माना गया। ठीक है, वो आगे बढ़ चुका था। जैसे पूरा पाषाण के अंदर में समाज जो था थोड़ा पीछा माना जाता है, पिछड़ा हुआ माना जाता है, और यहाँ पे थोड़ा ग्रो किया। आज 2023 चल रहा है, अगर आप 2050 की बात करोगे, ठीक है, आने वाले जो 15-20 साल बाद, 25 साल बाद की बात करो, तो 25 साल बाद आज हम लैपटॉप पे पढ़ा रहे हैं, यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं, क्या पता कोई नया एप्लीकेशन आ चुका हो, किसी और तरीके से पढ़ाया जा रहा हो आपको 2050 के अंदर में। तो वहां पे कम से कम ये मान के चलना पड़ेगा आपको कि वो आपका जो समाज होगा विकसित समाज के तौर पे आपके से अपग्रेडेड वर्जन होगा आने वाला समय। तो सेम चीज यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो जो नवपाषाण समाज है वो नॉर्मल सी बात है वो अपग्रेडेड होगा पूरा पाषाण से, क्योंकि नवपाषाण नए पत्थरों का युग और पुराना पाषाण मतलब पुराने पत्थरों का युग, वहां पे पुराने समाज की हम बात करते हैं। तो किस तरह का वहां रहन सहन था, किस तरह का कल्चर था, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करके चलना होगा। ठीक है, समझ में आता है। अगला चैप्टर आपका आता है दुनिया पर असर। अब इन सभी चीजों का ये जो भी हुआ एक से लेकर चार चैप्टर के अंदर में जो भी आपने पढ़ा, इसका असर क्या पड़ा दुनिया के ऊपर में, ये हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। MA history MHI-01 के अंदर में और बाकी जितने भी बुक्स हैं, सबसे बेस्ट चीज क्या है कि सारे चैप्टर एक दूसरे से इंटरलिंक करते हैं। एक चैप्टर आपको जहां पे एंड करेगा ना, सेकंड चैप्टर आपका वहीं से स्टार्ट होगा। ठीक है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये कि आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखें। आप अगर वीडियोस नहीं देखना चाहते हैं, नहीं मेंबरशिप लेना चाहते हैं, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि The E nub के ऊपर में आपके MA History की सारी क्वेश्चन पेपर की वीडियो शॉर्ट्स में डली हुई है, उसको जाकर देख सकते हैं। नहीं तो IGNOU के ऊपर में से फ्री में लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की वीडियोस डाउनलोड कर लें। अगर आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करोगे ना तो आपका जितना भी टॉपिक है ना वो एकदम समअप होकर बाहर निकलेगा। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक रिपीट हो रहे हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आपको पता चलेगा और वो आपके लिए ज्यादा यूजफुल होगा लास्ट टाइम पीरियड पे।
ये वीडियो तो यूजफुल होने वाली है क्योंकि इसके अंदर में आपको पता चलेगा कि किस चैप्टर के अंदर में क्या चीज है, किस तरीके से कहां पर क्या बढ़ रहा है, वो आपको समझ में आएगा। बट लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पर अगर आप सॉल्व करते हो पांच साल का, दस साल का, वो उतना ज्यादा आपके लिए बेनिफिट रहने वाला है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं हर एक स्टूडेंट के लिए। अब देखो, हम यहाँ पे बात करते हैं दुनिया पर असर क्या पड़ा इन सभी चीजों का। तो यहाँ पे हम देखने के लिए मिलता है नातेदारी व्यवस्था के बारे में। नातेदारी व्यवस्था होता क्या है, तो देखो समाज के अंदर में हम शादी करते हैं। शादी करने का प्रोस्पेक्टिव क्या होता है, पहले तो मेरा सिर्फ पांच लोगों का परिवार था, शादी किया, ठीक है, मैं पांच लोगों को और जानता हूँ, ठीक है, तो अब टोटल हो गया दस लोगों का, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल समझ में आता है, तो हमारा परिवार बढ़ा। अब ना हम कुछ चीज कर रहे हैं तो हमें उनके बारे में भी सोचना है कि यार वो भी हमारा परिवार है, तो दोनों को लेके चलना है। मेरी बहन की शादी हुई, अब हमारा जो परिवार दस लोगों का था, मेरी शादी हुई तो पांच पांच दस हो गए, मेरी बहन की शादी हुई तो वहां पे भी पांच है मान के चलते हैं, ठीक है, तो टोटल पंद्रह लोग हुए, भाई की शादी हुई तो और पंद्रह लोग, पांच लोग जुड़ गए, तो टोटल बीस पच्चीस लोगों का यहाँ पे परिवार बनता चला जाता है, ठीक है। तो ये परिवार बढ़ता है। तो नातेदारी व्यवस्था क्यों लाया गया, क्या रीजन था, किस तरीके से वो नातेदारी व्यवस्था यूजफुल रहा, वो आपको यहाँ पे बताना है। तो नातेदारी व्यवस्था ना मेनली क्या होता था कि संगोत्रीय व्यवस्था के ऊपर में आधारित थी कि गोत्र के आधार पर कि ये मेरा भाई दोस्त है, भाई है, ठीक है, कस्टमर के आधार पर कि ये मेरा ग्राहक है, ठीक है। तो अलग अलग तरीके से ना नातेदारी व्यवस्था कायम हुई समाज के अंदर में। नातेदारी व्यवस्था ग्राम के अंदर में किस तरह से कायम हुई, क्या रीजन था, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करके चलना है। गांव के अंदर में भी देखोगे तो आप अगर मूवी देखोगे या मूवी के अंदर में आपको समझ में आएगा कि पहले जो विलेंस होते थे ना, वो क्या करते थे, अपने लड़कों की शादी ना बड़े बड़े नेताओं से करवाते थे। रीजन क्या होता था कि भाई उसको इलेक्शन जीतना है तो उससे करवाएंगे शादी तो उसका पावर भी इसको मिल जाएगा, ठीक है, या फिर वो कमजोर है तो उससे ऐसे बंदे शादी करवाओ तो जिससे उसकी पावर उसको मिल जाए, या उससे दोस्ती कर लो जिससे मतलब उसको आपकी पावर बढ़ जाए। तो सेम तरह से नातेदारी व्यवस्था का यहाँ पे किस तरह से उपयोग किया गया ये आपको यहाँ पे समझ में आएगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बट कई बार टिप्पणी के अंदर में लिखने के लिए आ जाता है दस नंबर का कि टिप्पणी लिखो, तो वो वहां पे आपको करके चलना है। दूसरा यहाँ पे टॉपिक रहता है, यहाँ पे पांच टॉपिक आते हैं। दूसरा यहाँ पे टॉपिक आता है कि पशुपालन समाज क्या है, पशुपालन समाज के बारे में यहाँ पे टॉपिक आता है बनकर, ठीक है, वो आपको डिफाइन करना होगा। मानव का क्रमिक विकास क्या है, जो मैंने ऊपर में बताया था वही सेम तरीके से मानव का विकास किस प्रकार से हुआ, विकास का चरण किस प्रकार का, ये आपको बताना है। कृषि के परिणाम क्या निकले, अब कृषि किया जा रहा था, कृषि का इंपैक्ट भी हुआ कुछ अच्छा बुरा, क्या इंपैक्ट है, क्या परिणाम निकला, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना होगा। औजार और आज का जो मतलब किस तरह का प्रभाव है, जो औजार और आग, यहाँ पे आग है आज नहीं है, ठीक है, आग का जो खोज है उसका प्रभाव क्या पड़ा आदि मानव जीवन के ऊपर में, ये आपको बताना होगा। अब देखो आदि मानव जीवन के अंदर में औजार का खोज, आग का खोज, आग और औजार से क्या परिवर्तन हुआ, क्या प्रभाव पड़ा, क्या इंपैक्ट पड़ा आदि मानव के जीवन में। आग के खोज से पहले वो पकाकर तो नहीं खाते होंगे भोजन, कच्चा खाते होंगे या किसी और तरीके से खाते होंगे। आग के खोज के बाद उनका जो जीवन काफी तक सरल माना गया, ठीक है, औजार के खोज के बाद भी सरल माना गया, क्योंकि औजार से क्या हुआ, वो शिकार करना आसान होता चला गया, धीरे धीरे औजार भी अपग्रेड हुए, तो शिकार करना आसान हुआ अपने जीवन व्यापन के लिए। आग की खोज से उनको खाकर पकाकर खाना आसान हुआ जीवन व्यापन के लिए। तो क्या इंपैक्ट पड़ा।
ये क्वेश्चन बनकर आता है। इस चैप्टर के अंदर में जितने भी टॉपिक है ना, पांच टॉपिक जो मैंने आपको बताए, ये सारे टॉपिक टिप्पणी के अंदर में ज्यादातर रिपीट होते हैं, तो आपको टिप्पणी के हिसाब से इसको तैयारी करना है, ठीक है। दस नंबर का टिप्पणी का क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर सिक्स, जहां पे हम बात करते हैं आरंभिक सभ्यताओं का सांस्कृतिक और प्राकृतिक परिवेश के बारे में। जो आरंभ की जो सांस्कृतिक और प्राकृतिक परिवेश था किस प्रकार का था, इसके बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पे दो टॉपिक आता है, ठीक है। पहला टॉपिक आपका ये रहता है कि मिस्र और मेसोपोटामिया सभ्यता के अंदर में कृषि उत्पादन किस प्रकार का है, मतलब मिस्र और मेसोपोटामिया सभ्यता है ना, उसको पूरा डिफाइन करना। सभ्यताओं के अंदर में कृषि का विकास किस प्रकार से हुआ, कृषि किस प्रकार से की गई मिस्र के अंदर में और मेसोपोटामिया के अंदर में, दोनों अलग अलग है, तो दोनों को यहाँ पे डिफाइन करके चलना होता है। और ये वाला जो टॉपिक है ना मिस्र और मेसोपोटामिया का, ये आगे भी यहाँ पे रिपीट होते हुए दिख जाएगा आपको। तो इस वाले टॉपिक को ना आप स्टार करके मार्क कर लो मिस्र और मेसोपोटामिया का, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार आपको एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो पहला टॉपिक ये रहता है मिस्र और मेसोपोटामिया के कृषि उत्पादन से रिलेटेड। दूसरा यहाँ पे टॉपिक रहता है सांक सभ्यता के बारे में कि सांक सभ्यता है क्या, इसका विकास किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से कृषि उत्पादन यहाँ पे किया जा रहा था, लोगों का जीवन व्यापन करने का तरीका क्या था, इंपैक्ट क्या पड़ रहा था समाज के ऊपर में, सांग सभ्यता का विकास का दर क्या था, ये आपका क्वेश्चन बनकर आता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, बट यहाँ पे आपको मिस्र और मेसोपोटामिया वाले टॉपिक के साथ में आगे बढ़ना है। एक यहाँ पे ना क्वेश्चन और आता है इसी वाले टॉपिक के अंदर में, पीछे मैंने कई बार देखा है कि क्वेश्चन पूछा भी है एग्जाम के अंदर में, पर उतना कुछ खास क्वेश्चन नहीं है। क्वेश्चन ये रहता है कि हड़प्पा और मेसोपोटामिया के अंदर में जो सिंचाई की व्यवस्था थी, कृषि के अंदर में जो सिंचाई की व्यवस्था थी वो किस प्रकार की थी, किस प्रकार से सिंचाई की जाती थी, ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है। तो इसको भी आपको पढ़ के चलना है। यहाँ पे जो क्वेश्चन आ रहा है ना मिस्र, मेसोपोटामिया और हड़प्पा का, तीनों टॉपिक को आपको थोड़ा अलग से स्टडी करना, थोड़ा टाइम देकर। तीनों के अंदर में ना अलग अलग तरीके से डिफरेंस दी गई है कि मिस्र के अंदर में क्या था, मेसोपोटामिया के अंदर में क्या था, हड़प्पा के अंदर में क्या था, वो आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप तीनों का कॉन्सेप्ट समझ गए ना तो आप इजीली इन क्वेश्चन को डील कर सकते हो, कोई ज्यादा दिक्कत नहीं होगा। क्वेश्चन चैप्टर नंबर हम सेवन की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर सेवन के अंदर हम बात करते हैं प्रौद्योगिकी आधार पर सामाजिक और आर्थिक मापदंडों के बारे में। अब देखो धीरे धीरे विकास हो रहा था, ठीक है, लोग विकास कर रहे थे, तो विकास के आधार पर सामाजिक और आर्थिक मापदंड क्या था, किस तरीके से समाज और जो आर्थिक व्यवस्था था, सामाजिक व्यवस्था और आर्थिक व्यवस्था विकसित हो रही थी, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। तो मिस्र और हड़प्पा का जो शहर नियोजन व्यवस्था था, नगर नियोजन, शहर नियोजन, किस प्रकार से नगर बन रहे थे, घर मकान बनाए जा रहे थे, इसके बारे में बात करते हैं। तो हड़प्पा का तो नगर नियोजन व्यवस्था सभी को पता होगा, सभी स्टूडेंट ने बहुत बार पढ़ा होगा, ठीक है, छठी से लेकर बारहवीं तक में आपको बहुत बार पढ़ने के लिए मिल जाता है, बीए में भी है और एमए में भी बहुत बार मैंने पढ़ाया है। तो हड़प्पा का नगर नियोजन व्यवस्था निचला शहर और ऊपरी शहर दुर्ग शहर के अंदर में विभाजित था, ऊपरी शहर कह लो दुर्ग शहर के अंदर में विभाजित था। तो मिस्र की जो शहर व्यवस्था थी, नगर नियोजन व्यवस्था थी, वो किस प्रकार की थी, दोनों को यहाँ पे डिफाइन करके चलना होगा। साथ ही साथ इस वाले चैप्टर के अंदर में ना तीन टॉपिक आते हैं सेम जो ऊपर मैंने बताया।
मिस्र, हड़प्पा और मेसोपोटामिया, और तो चौथा आता है सांग सभ्यता। चार टॉपिक है। चारों टॉपिक के ना जो शहर का नगर नियोजन व्यवस्था है ना और तुलना है, उसको आपको पढ़ना है, ठीक है। ऊपर वाले के अंदर में मैंने कृषि के बारे में बताया था, सिंचाई के बारे में बताया था, सिंचाई के बारे में और कृषि के बारे में पढ़ना है, मिस्र, मेसोपोटामिया और हड़प्पा और सांग सभ्यता के बारे में। और नीचे में यही चार टॉपिक के बारे में आपको पढ़ना है, शहर के व्यवस्था के बारे में, इनका शहर का निर्माण किस प्रकार से हुआ, हड़प्पा में जैसे निचला शहर था, दुर्ग शहर था, तो मिस्र के अंदर में किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से कच्ची ईंटों का उपयोग किया जाता था चबूतरों के निर्माण के लिए, बेस के लिए, फिर पक्की ईंटों से घर बनाए जाते थे, घरों के बीच में डिफेंस किस प्रकार के होते थे, एक घर से दूसरे घर में जाने का रास्ता क्या होता था, किस प्रकार से गेट दिए जाते थे, गलियों का निर्माण किस प्रकार से किया गया, ठीक है, किस प्रकार से हमें पता चलता है कि ये घर जो है पर्सपेक्टिव किससे बिलोंग करता है, किस वर्ग का था, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे पढ़ने के लिए मिल जाती है। सेम मेसोपोटामिया के अंदर में जो शहर थे वो किस प्रकार से विकसित हुए, सांग सभ्यता के अंदर में शहरों की तुलना किस प्रकार की थी, ये आपको यहाँ पर पढ़ना है। चारों शहर को पढ़ना है और अच्छे तरीके से उनके नगर नियोजन व्यवस्था को जानना है। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका रहने वाला है, ठीक है। तो ये दोनों जो चैप्टर है ना, chapter number six, chapter number seven, इसके अंदर में दो टॉपिक आपके आते हैं, कृषि उत्पादन का और शहर नियोजन का, दोनों टॉपिक को आपको पढ़कर चलना है, ठीक है। इसमें एक टॉपिक आपका मिल जाता है प्राचीन सभ्यताओं में शहरीकरण। इसके अंदर में क्या है कि आपको ना मिस्र, मेसोपोटामिया, हड़प्पा और सांग चारों को यहाँ पे डिफाइन करना होता है कि प्राचीन सभ्यताओं के अंदर में शहरीकरण का विकास किस प्रकार से हो रहा था, शहरीकरण किस तरह से फल फूल रहा था, ये आपको यहाँ पे बताना होता है, ठीक है। इसमें आपको मिस्र को भी डिफाइन करना है, हड़प्पा को भी बताना है, मेसोपोटामिया और सांग सभ्यताओं के बारे में बताना है। तो अल्टीमेटली आप अगर ना इनको पढ़ोगे ना तो ये वाला क्वेश्चन आपका ऑटोमेटिक हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन पीछे बार रिपीट भी किया गया था कि प्राचीन सभ्यताओं के अंदर में शहरीकरण को समझाइए, ठीक है, पूछा भी गया था। आपके कई क्वेश्चन तो इसके अंदर में ऐसे हैं जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, आपके जो ये जितने भी टॉपिक्स हैं ना, ऐसा नहीं है कि बुक में से ऐसे उठा लिया गया है। इन सभी टॉपिक को फाइंड आउट करने के लिए लास्ट दस साल के क्वेश्चन पेपर का उपयोग किया गया, ठीक है, जो भी क्वेश्चन पेपर तो उनका उपयोग किया गया कि किस तरीके से क्या टॉपिक आ रहे हैं, हर एक चैप्टर के हिसाब से अलग अलग क्वेश्चन को फाइंड आउट किया गया, उसके बाद यहाँ पे टॉपिक लिखा गया। साथ ही साथ आपके जो लास्ट आपके जो आपके असाइनमेंट होते हैं, लास्ट तीन साल के आपके असाइनमेंट के भी क्वेश्चन यहाँ पे लिए गए हैं, क्योंकि असाइनमेंट के क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप असाइनमेंट के क्वेश्चन भी सॉल्व कर रहे हो ना तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है एग्जाम के अंदर में। तो यहाँ पे तीन साल के आपके असाइनमेंट के क्वेश्चन भी लिए गए हैं जिसके बेसिस पे ये तैयार किया गया है, और IGNOU की जो बुक है ना उसका उपयोग किया गया है इसके अंदर में टॉपिक को फाइंड आउट करने के लिए, स्पेशली उनको मैच आउट करने के लिए कि ये चैप्टर से बिलोंग करते हैं या नहीं करते। ऐसा नहीं कि किसी भी बुक से कहीं से भी उठा लिया टॉपिक, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान में रखना और इसको सही से आगे फॉलोअप करना है। मैं जो जो टॉपिक यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ ना, आप कोई टॉपिक पढ़ लो, सही से कर लो। और पहले भी जो मैंने करवा रखा है लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस बना, बना रखा है, अगर आप उनको देखोगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, आपका जो नंबर है वो बूस्ट होगा, आपके अंदर में चेंजेस दिखेगा वहाँ पे कि आपने ये चीज़ें सीखा है, लर्निंग वहाँ से मिली है। बट आपको प्रैक्टिस जो आपका है वो खुद करना पड़ेगा।
सिर्फ हम यहाँ पे गाइड कर सकते हैं, मैं या और भी जो टीचर्स हैं वहाँ पे वो सिर्फ आपको गाइड कर सकते हैं, बता सकते हैं रास्ता कैसे चलना है, ये करना है। बाकी जो हार्ड वर्क है आपका, जो जो आपका स्मार्ट वर्क है वो आपको खुद ही करना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे चैप्टर नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर एट के अंदर हम बात करते हैं लेखन और कलात्मक अभिव्यक्ति के बारे में। लेखन कला का विकास किस प्रकार से हुआ, कलात्मक अभिव्यक्ति का विकास किस प्रकार से हुआ। अगर आप इसके बारे में बात करो तो इस चैप्टर के अंदर में यही क्वेश्चन आता है बनकर कि लेखन कला का विकास किस प्रकार से था, ठीक है, या हड़प्पा के अंदर में लेखन कला किस प्रकार की थी, मेसोपोटामिया के अंदर में लेखन कला किस प्रकार की थी, ठीक है, ये आता है। पर नॉर्मली हड़प्पा का पूछा जाता है लेखन कला के बारे में, ठीक है, कि हड़प्पा का लेखन कला बताइए, तो लेखन कला का विकास के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। तो लेखन कला का जैसे देखोगे तो सरकंडे का उपयोग किया जाता था मेसोपोटामिया के अंदर में, किलाकार विधि से लिखा जाता था। तो किस तरीके से लेखन कला का विस्तार हुआ, विकास हुआ, ये आपको बताना रहेगा। चैप्टर नंबर नाइन, जहां पे हम बात करते हैं सामाजिक ढांचे की पुनर्संरचना के बारे में। सामाजिक ढांचे का दोबारा से निर्माण किस प्रकार से हुआ, पुनः संरचना किस प्रकार की थी। तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है मेसोपोटामिया और मिस्र की सामाजिक संरचना के बारे में। समाज की संरचना किस प्रकार की थी मेसोपोटामिया की, लोगों का जो जीवन व्यापन का तरीका किस प्रकार का था, व्यवहार किस प्रकार का था, व्यवसाय का आधार क्या था, ये सारा कुछ यहाँ पे बनकर आता है। तो दोनों आपको डिफाइन करना होगा, मेसोपोटामिया के और मिस्र के, कि जीवन व्यापन का तरीका क्या है, व्यवहार क्या था, ठीक है, व्यापार का आधार क्या था, ठीक है, जीवन व्यापन का आधार क्या था, ये आपको यहाँ पे डिफाइन करना होगा। चैप्टर नंबर टेन की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर टेन के अंदर में हम बात करते हैं कि राज्य और साम्राज्यों का जो निर्माण है उसका सामान्य परिचय दीजिए, ठीक है, राज्य और जो साम्राज्य है उनका निर्माण किस प्रकार से हुआ। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चैप्टर है। इसके अंदर में टोटल तीन टॉपिक आते हैं, बट यहाँ पे मैं नॉर्मली अगर एक टॉपिक की बात करूँ जो आपके एग्जाम में पीछे रिपीट हुआ है, तो क्वेश्चन बनकर आया था असीरियाई के प्रशासनिक और सैनिक तंत्र के बारे में। एक टॉपिक यहाँ पे रिपीट होते हुए पीछे देखा गया था, जहाँ पे असीरियाई और प्रशासनिक जो उसका प्रशासनिक तंत्र है, सैनिक तंत्र है, उसके बारे में पूछा गया था। पर नॉर्मली अगर मैं बात करूँ इस चैप्टर के अंदर में तो तीन टॉपिक बनकर आते हैं जो इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में भी पूछे जाते हैं अलग अलग तरीके से। क्वेश्चन क्या बनकर आते हैं, तो बेबीलोनिया साम्राज्य का विकास प्रकार किस प्रकार से हुआ, ठीक है, बेबीलोनिया जो साम्राज्य था उसका विकास किस प्रकार से हुआ, ये यहाँ पे बनकर आता है बेबीलोनिया, ठीक है, बेबीलोनिया साम्राज्य का विकास किस प्रकार से हुआ, असीरियाई जो साम्राज्य था उसका उदय किस प्रकार से हुआ, असीरियाई साम्राज्य का उदय, ठीक है, उदय किस प्रकार से हुआ, और असीरियाई साम्राज्य की विशेषता क्या है, ये क्वेश्चन बनकर आता है। ये तो एक ही में आ जाएगा यहाँ पे ना, जब इसको करोगे ना कि सैनिक और प्रशासनिक तंत्र के बारे में पढ़ रहे हो तो यहाँ पे आपको उदय भी डिफाइन करना है और उसकी विशेषता भी बतानी है, जिसके साथ में आपका सैनिक और प्रशासनिक तंत्र भी कवर हो जाता है। पर यहाँ पे टॉपिक आ जाता है बेबीलोनिया साम्राज्य के बारे में कि बेबीलोनिया साम्राज्य का विकास का चक्र किस प्रकार से, किस प्रकार से यहाँ पे बेबीलोनिया साम्राज्य का उस, ओ, मतलब विकास हुआ, ये यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आ जाता है, ठीक है। मेसोपोटामिया के बारे में पूरा यहाँ पे किस तरह से हुआ, बेबीलोनिया साम्राज्य किस तरह से विकसित हुआ, मेसोपोटामिया बना, ये पूरा यहाँ पे आ जाता है। तो दो टॉपिक मान के चलो इसमें इंपॉर्टेंट रहते हैं। जो पहला टॉपिक ये वाला एग्जाम के अंदर में भी कई बार पूछा गया असीरियाई साम्राज्य के बारे में, पर बेबीलोनिया वाला आपको अलग से पढ़कर चलना है क्योंकि ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, टॉपिक इंपॉर्टेंट है और पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर में, ठीक है, इसको आप मार्क कर सकते हो।
यहाँ पे इस वाले चैप्टर को भी यहाँ पे मार्क कर सकते हो। आगे हम बढ़ते हैं चैप्टर नंबर इलेवन की ओर बढ़े तो यहाँ पे फारसी साम्राज्य के बारे में पढ़ना है। फारसी साम्राज्य के अंदर में दो टॉपिक आते हैं। पहला टॉपिक यही रहता है आपका कि साइरस और दारियस प्रथम का शासनकाल किस प्रकार का रहा फारसी साम्राज्य के अंदर में, ठीक है। साइरस और दारियस प्रथम का शासनकाल, ठीक है, दारियस प्रथम साइरस दोनों महान शख्स रहे, शासनकाल उनका शानदार रहा, ठीक है। किस प्रकार से उनके शासनकाल का विस्तार हुआ, इस चैप्टर को मैंने अलग से अच्छे तरीके से पढ़ा रखा है, तो आप इसको जरूर देखें फारसी साम्राज्य की वीडियो, जिससे आपको पूरा टॉपिक क्लियर हो सके। और एम एच आई एक सौ एक जो आपका न्यू सिलेबस उसके अंदर मैंने बहुत डिटेल में दे रखा है, तो उस वाली वीडियो को प्रेफर करें देखना। एम एच आई एक सौ एक के अंदर में फारसी साम्राज्य का जो टॉपिक है ना उसको कवर करें, वो उसके अंदर में आपको बहुत डिटेल के अंदर में समझ में आएगा। एम एच आई जीरो वन के अंदर में मैंने करवा रखा है, बट रिकमेंड ये करूंगा कि एम एच आई एक सौ एक की वीडियो देखें यहाँ पर, जिससे आपको ये वाला टॉपिक जो है आपको डिटेल में समझ में आए। तो यहाँ पे साइरस कौन था, दारियस प्रथम कौन था, किस तरह से उसका शासनकाल का विस्तार हुआ, शासनकाल के अंदर में क्या क्या कदम उठाए गए, क्या विशेषता थी, वो सब कुछ यहाँ पे आपको बताकर चलना होगा, ठीक है। किस तरह से उनका शासन का उदय हुआ ना, ये प्रॉपर आ जाता है। यहाँ पे क्वेश्चन एक रहता है, ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये दोनों टॉपिक ही इंपॉर्टेंट है। जहां पे ये आ जाता है अगला क्वेश्चन यहाँ पे फारसी साम्राज्य का उदय और पतन के बारे में, कि फारसी साम्राज्य का उदय किस प्रकार से हुआ, विस्तार किस प्रकार से हुआ, पतन किस प्रकार से हुआ। ये तीनों टॉपिक एक में कई बार पूछा जाता है, कई बार अलग अलग भी पूछा जाता है कि फारसी साम्राज्य के उदय का कारण बताइए, विस्तार का कारण बताइए, पतन का कारण बताइए। तो ये यहाँ पे आप डिफाइन इसको कर सकते हो। ये भी टॉपिक मैंने उसके अंदर में करवा रखा है वीडियो के अंदर में, तो वहां पे वीडियो अगर देखोगे आप तो भी आपको यहाँ पे क्लियर होता चला जाएगा। चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जहाँ पे हम बात करते हैं प्राचीन यूनान के बारे में। प्राचीन यूनान के अंदर में जो टॉपिक है ना, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पर दास व्यवस्था का आता है प्राचीन यूनान के अंदर में। प्राचीन यूनान के अंदर में जो संघर्ष था संप्रभात और किसान वर्ग का, वो किस प्रकार का रहा, आरंभिक यूनानी सभ्यता किस प्रकार की थी, ये आ जाता है। और प्राचीन यूनान के अंदर में दास प्रथा, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है भैया, इसको मार्क कर लो। प्राचीन यूनान के अंदर में दास प्रथा किस प्रकार का था, प्राचीन यूनान के दार्शनिक की विचारधारा किस प्रकार की थी, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और ये मतलब ये पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर में जो पूरा पूछा क्वेश्चन पूछा जाता है ना, संप्रभात और किसान वर्ग के बीच में संघर्ष का टॉपिक, जो किसान था और संप्रभात वर्ग था, आपस में किस तरह से कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, किस प्रकार से संघर्ष हो रहा था उनका, ये क्वेश्चन कई बार बनकर आता है एग्जाम के अंदर में, जहां पे आपको डिफाइन करना होता है कि किसान और संप्रभात वर्ग के बीच में कॉन्फ्लिक्ट का रीजन क्या था, किस कारण से कॉन्फ्लिक्ट उनकी ग्रो हो रही थी, ठीक है, किस प्रकार से उसको सॉल्व आउट किया गया, क्या स्टेप लिए गए सॉल्व आउट करने के लिए। ये वाला टॉपिक भी मैंने एम एच आई एक सौ एक के अंदर में बहुत डिटेल में करवा रखा है, तो वो आप वहां से देख सकते हो। एम एच आई जीरो वन के अंदर में भी है, तो वहां से भी आप इसको कवर कर सकते हो। और दास प्रथा वाला जो क्वेश्चन है ना, दास प्रथा का इंपॉर्टेंस क्या है, चाहे आप यूनानी प्रथा की बात करो, यूनानी साम्राज्य के अंदर में बात करो, चाहे रोमन साम्राज्य के अंदर में बात करो, दास प्रथा का क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर में आता है। और कई बार जो क्वेश्चन है ना इन दोनों का यहाँ पे कंपेयर करके पूछा जाता है कि रोमन जो दास प्रथा था और यूनानी दास प्रथा था, दोनों के अंदर में डिफरेंस क्या है, विशेषता क्या है। तो विशेषता तो नहीं रहती है, नॉर्मली नॉर्मली डिफरेंस होता है, या तुलनात्मक आधार पर बताइए प्राचीन जो यूनानी सभ्यता के अंदर में दास प्रथा और रोमन समाज के अंदर में दास प्रथा किस प्रकार का था, ये पूछा जाता है, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन को यहाँ पे आपको कवर करके चलना है, दोनों जिससे आपको समझ में आए।
प्राचीन यूनानी दार्शनिक के बारे में बात करें तो जो यूनान के इतिहासकार थे, जो दार्शनिक थे, जो विचारक थे, वो किस प्रकार की उनकी विचारधारा थी, क्या मानते थे, समाज के अंदर में उनकी विचारधारा किस प्रकार से ग्रो हो रही थी, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो ये भी आपको पढ़ के चलना है, जिससे आपका क्वेश्चन यहाँ पे टॉपिक क्लियर है। तो चैप्टर नंबर ट्वेल्व इंपॉर्टेंट है। चैप्टर नंबर थर्टीन भी आपका इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे हम बात करते हैं रोमन साम्राज्य के बारे में। अगर आप रोमन साम्राज्य की बात करो तो रोमन साम्राज्य के अंदर में चार टॉपिक आते हैं बनकर, जिसमें सबसे पहला टॉपिक आता है रोमन साम्राज्य के विस्तार के बारे में। जो आपका दूसरा टॉपिक है पैट्रिशियन और प्लेबियनों के बारे में, या फिर कैमिशिया सेरेचुटी और को, कोमिशियाई को क्यूरियाटा के बारे में। ये जो पूरा है ना उनके समाज के अंदर में रहने वाले लोगों के बारे में यहाँ पे बात की जाती है कि उनके समाज के अंदर में किस तरह के लोग रहते थे, किस तरह के लोगों को ग्रुप्स में बांटा गया था, क्या रीजन था, ये मैंने आपको करवा रखा है अलग से रोमन साम्राज्य वाला। तो रिकमेंड यही करूंगा मैं कि इस वाले टॉपिक को भी अगर आपको डिटेल में समझना है तो उसको देखें जिससे आपको क्लियर हो। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका मिलेगा ना तो रोमन साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार से हुआ और रोमन साम्राज्य के अंदर में दास प्रथा, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो आपका पैट्रिशियन और प्लेबियनो वाला जो क्वेश्चन है और ये वाला क्वेश्चन है, ये ऑलमोस्ट नंबर मतलब टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में कई बार पूछा जाता है। दस नंबर का क्वेश्चन होता है, कई बार मेन क्वेश्चन के अंदर में भी आता है बीस नंबर में, पर नॉर्मली इसके अंदर में देखोगे तो दो क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं। ठीक है, रोमन साम्राज्य के अगर हम विस्तार के बारे में बात करें तो दो चरण के अंदर में विस्तार हम रोमन साम्राज्य का देखते हैं, जहां पे आपका जो पहला चरण था रोमन साम्राज्य का विस्तार का पाँच सौ से लेकर दो सौ अस्सी ईसा पूर्व तक के बीच में हुआ, जो इतावली प्रायद्वीप से लेकर मतलब आगे की ओर बढ़ता है। ठीक है, इतावली प्रायद्वीप के अंदर में किया जाता है। दो सौ, पाँच सौ से लेकर दो सौ अस्सी ईसा पूर्व के बीच में ये पहला चरण के अंदर में विस्तार होता है। दूसरा चरण देखोगे तो दो सौ अस्सी ईसा पूर्व के से लेकर भूमध्य सागर के क्षेत्र में प्रसार होता है इसका, जहां पे इसका विस्तार का क्षेत्र यहाँ पे देखने के लिए हमें समझ में आता है। तो दो चरण के अंदर में रोमन साम्राज्य का विस्तार हुआ, तो ये आपको पढ़ के चलना है, ये टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर फोर्टीन की ओर बढ़ते हैं, लैटिन अमेरिका के बारे में पढ़ते हैं, जहां पे हम तीन टॉपिक के बारे में बात करते हैं, माया सभ्यता, इंका सभ्यता और एग्जिट सभ्यता। कई बार जो ये टॉपिक हैं आपस में तुलनात्मक आधार पर पूछे जाते हैं कि माया सभ्यता और इंका वासियों के बारे में बताइए, माया सभ्यता और एग्जैक्ट सभ्यता के बारे में बताइए, इंका वासी और एग्जैक्ट सभ्यता के बारे में बताइए। तो इस तरह से तुलनात्मक आधार पर क्वेश्चन बनकर आता है। तीनों टॉपिक को आपको पढ़ के जाना है और नंबर ऑफ टाइम ये देखा जाता है कि दस नंबर में टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पर रिपीट किया जाता है। तो जिन स्टूडेंट को टिप्पणी वाले क्वेश्चन पसंद है ना, तो ये टॉपिक जरूर पढ़ के जाएं, जिससे उनका ये टॉपिक क्लियर होकर जाए। और तीनों टॉपिक इजी है, ऐसा कोई टफ टॉपिक नहीं है, आराम से आपको समझ में आएगा कि माया सभ्यता है क्या, ठीक है, एग्जैक्ट सभ्यता है क्या, इनका विस्तार किस प्रकार से हुआ, इनकी विशेषता किस प्रकार की थी, इनका वासियों की आर्थिक व्यवस्था जीवन किस प्रकार का था, और उनके आर्थिक जो व्यवस्था पर निर्भरता किस प्रकार की थी, ठीक है, एग्जैक्ट सभ्यता का शुरुआत किस प्रकार से हुआ, एग्जैक्ट सभ्यता का जो शुरुआत है ना चौदहवीं शताब्दी के अंदर में देखा जाता है, तो किस प्रकार से ग्रो अप किया, यहाँ पे ये आपको समझ के अंदर चलना है, यहाँ पे स्टडी करना है। ठीक है, समझ में आता है चैप्टर नंबर फोर्टीन। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर फिफ्टीन की ओर, जहां पे हम बात करते हैं दुल्हन, जो अब चैप्टर नंबर फिफ्टीन का नाम है अफ्रीका। यहाँ पे दो टॉपिक बनकर आते हैं, एक आता है आपका टॉपिक टॉपिक दुल्हन का मूल्य और दूसरा टॉपिक आपका रहता है दक्षिण अफ्रीका की अर्थव्यवस्था के बारे में।
यहाँ पे अगर हम बात करें दुल्हन का मूल्य का टॉपिक है क्या अफ्रीका वाले के अंदर में, तो यहाँ पे दुल्हन का मूल्य का मतलब ये है ना कि जैसे लड़की की शादी होती थी तो शादी के लिए, जैसे मैंने अभी नातेदारी व्यवस्था के बारे में बताया, तो नातेदारी व्यवस्था का रीजन क्या होता था कि अपने आप को पावरफुल बनाना, ठीक है। नॉर्मली नातेदारी व्यवस्था का तो मैंने यही रीजन बताया कि पावरफुल बनाना, ठीक है। अगर मुकेश अंबानी जी का हम एग्जाम्पल लेके चले तो उन्होंने अपनी लड़की की शादी करी, लड़के की शादी करी, अगर वो किसी गरीब से शादी करते, ठीक है, गरीब से शादी करते तो गरीब तो पावरफुल बनता, पर मुकेश अंबानी जी की पावर नहीं बढ़ती, ठीक है। उन्होंने जिससे शादी किया वो भी अमीर आदमी है, ये भी अमीर आदमी है, ठीक है। तो अब दोनों उनका जो सोर्स है ना, अब मतलब उनकी पहुंच ज्यादा लोगों तक पहुंच गई, ठीक है, ज्यादा लोगों तक बन गई, ठीक है। ऐसे लोगों से शादी करना जिससे उनकी उठ बैठना मतलब बढ़ सके, ग्रो अप हो सके, तो ये चीजें। तो यहाँ पे दुल्हन का मूल्य किस प्रकार से लगाया जाता था, किस तरह से दुल्हन का मूल्य यहाँ पे माना जाता था, ये चीजें हम बात करते हैं, ठीक है। दुल्हन का मूल्य किस आधार पर, पिता का दिया हुआ संपत्ति किस आधार पर माना जाता था, ठीक है, क्या चीजें थी वो यहाँ पे आपको स्टडी करके चलना है, ठीक है। क्या वैल्यू होती थी दुल्हन की, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कई बार टिप्पणी के अंदर में पूछा जाता है। दूसरा यहाँ पे आता है दक्षिण व्यवस्था की अर्थव्यवस्था के बारे में। तो क्वेश्चन कई बार ना इसमें ये बनकर आता है कि पश्चिम अफ्रीका की अर्थव्यवस्था को बताइए, दक्षिण अफ्रीका के अंदर में जो व्यापार था, अर्थव्यवस्था था, उसको बताइए। तो यहाँ पे क्वेश्चन कई बार पश्चिम और दक्षिण करके बनकर आता है, तो यहाँ पे दोनों की अर्थव्यवस्था को पढ़ के चलना है। यहाँ पे जैसे दक्षिण अफ्रीका लिखा है ना मैंने, तो यहाँ पे कई बार पश्चिम अफ्रीका भी पूछा जाता है कि पश्चिम अफ्रीका के व्यापार को बताइए, ठीक है, अर्थव्यवस्था को बताइए। तो यहाँ पे दोनों को आपको स्टडी करके चलना है, ठीक है। तो व्यापार और अर्थव्यवस्था के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। आगे मैं बढ़ता हूँ, ये दुल्हन का मूल्य वाला जो टॉपिक है ना, ये टिप्पणी बेस पे बनकर आता है। चैप्टर नंबर 16 जहां पे हम बात करते हैं खाना बदोश साम्राज्य के बारे में। क्वेश्चन यही रहता है कि खाना बदोश साम्राज्य है क्या, किस प्रकार से विस्तार हुआ, ठीक है। मंगोलिया साम्राज्य के बारे में आपने पढ़ा होगा, सुना होगा। पूरा जो मंगोलिया साम्राज्य है ना, खाना बदोश साम्राज्य के तौर पर जाना जाता है। मंगोलिया साम्राज्य खाना बदोश साम्राज्य के तौर पर ही विकसित हुआ। जो उनकी पूरी प्रशासन व्यवस्था को देखोगे, शासनकाल को देखोगे, जो भी वहां पे राजा हुए, शासक हुए, सारे खाना बदोश के तौर पर विकसित हुए, खाना बदोश माने जाते हैं, ठीक है। तो खाना बदोश साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार से हुआ, खाना बदोश साम्राज्य के अंदर में जो ग्रुप बनता था, समुदाय बनता था, जो गुट होता था, उनका उदय किस प्रकार से होता था, उनका गुट का विस्तार किस प्रकार से होता था, समुदाय का विस्तार किस प्रकार से होता था, विस्तार करने के रीजन क्या होते थे, किस तरीके से आ, मतलब कब्जा किया जाता था, ठीक है, लूटपाट मार जो चीजें होती थी वो किस प्रकार से होता था, आधार क्या था उनकी अर्थव्यवस्था का, ठीक है। ये सारा कुछ आपको यहाँ पे स्टडी करके चलना है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार पूछा जाता है, ठीक है। और कई बार ना हम कंफ्यूज हो जाते हैं, खाना बदोश साम्राज्य के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है और हम कई बार पशुपालक खाना बदोश के बारे में कोई आंसर दे देते हैं, तो ये वाले चीजों का भी ध्यान रखना है। क्योंकि अगर देखो मेरी अगर ना पीछे की कुछ वीडियोस उठा के देखोगे तो मैंने नंबर ऑफ टाइम रिकमेंड किया कि क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करो। जितने ज्यादा आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करोगे ना, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जितने ज्यादा बनाओगे, आपका जो माइंडसेट है ना क्वेश्चन के प्रति उतना ज्यादा क्लियर होता जाएगा, समझ में अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। सबसे मेन मेरा मोटिव क्या होता है कि फॉर एग्जाम्पल आप ये मान के चलो, मैंने कई बार बताया ये चीजें, एक ही स्टूडेंट है जिसने एक चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिया, पूरा रट लिया, पर अब उसको यही नहीं पता कि एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से बनकर आता है। ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आ गया ना कि क्वेश्चन का पैटर्न ये है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है इस चैप्टर के अंदर में, तो आप पर्टिकुलर उस चीज को स्टडी करके जाओगे। ठीक है, आपने मान लो पूरा चैप्टर पढ़ा और आपको पता ही नहीं कि चैप्टर के अंदर में जो क्वेश्चन बनकर आएगा वो किस तरीके से पूछा जाएगा। आप पढ़ के जा रहे हो खानाबदोश साम्राज्य क्या है, वहां पे पूछ गया कि खानाबदोश साम्राज्य का विस्तार कीजिए, बताइए, विवेचना कीजिए, आलोचनात्मक विवरण दीजिए। अब आपको समझ में ही ना आए क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, तो हमें क्वेश्चन का पैटर्न समझना होता है कि क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, क्या चीज पूछा जा रहा है और क्या चीज पूछा जा सकता है, इस पूरे चैप्टर के अंदर में क्वेश्चन किस तरीके का बन सकता है। अगर आपको वो पैटर्न समझ में आ गया ना तो आप अच्छे नंबर गेन करोगे, कोई रोक नहीं सकता, अच्छे से तैयारी कर पाओगे स्टडी के लिए, वो चीजें रहेंगी। और ये समझने का सबसे ईजीएस्ट तरीका क्या है कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को स्टडी करो, उसको सॉल्व आउट करो, उनकी वीडियोस देखो, पूरे यूट्यूब पे भरमा रहे हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस का, तो उसको आप देखो, उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। The E nub पेपर में अगर आप मेंबरशिप लोगे तो वहाँ से भी आप उसको देख सकते हो। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट ये भी करूँगा आगे वीडियो बनाने से पहले कि अगर अभी तक आपने हमारे The E Nub channel का मेंबरशिप नहीं ले रखा या सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक शेयर नहीं किया है, तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर ले, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है। आपके एक एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम और अच्छे से मेहनत कर पाते हैं और अच्छे से वीडियो बना पाते हैं। ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगा है क्योंकि बहुत टाइम के बाद मैं वीडियो लेकर आया हूँ, पंद्रह बीस दिन के गैप के बाद में। इसका रीज़न मेन ये है कि टॉपिक वीडियो एक ही कराओ, बट अच्छा टॉपिक कराओ, अच्छे से कराओ, जिससे आपका चीज़ें क्लियर हो। ऐसा नहीं कि भर दो टॉपिक और वहाँ पे आपको चीज़ें क्लियर ना हो, वो बेकार है। ठीक है, तो थोड़ा सा टाइम लगता है कई बार स्टडी करने में, क्योंकि आप जब पाँच से दस साल के क्वेश्चन पेपर को स्टडी कर रहे हो, उसमें से एक एक क्वेश्चन को छांट रहे हो कि ये वाला चैप्टर में से ये वाला क्वेश्चन है, इस तरीके से पूछा जा रहा है, इसके अंदर में ये टॉपिक बनेगा। तीन साल के आप अगर असाइनमेंट के क्वेश्चन ले रहे हो तो उसमें टाइम कंज्यूम होता ही होता है, तो थोड़ा सा टाइम लेता है। बाकी मैं ट्राई करूंगा जल्दी जल्दी आपके जो बाकी बुक्स के जो चैप्टर्स हैं वो भी मैं यहाँ पे कवर करवा सकूँ, सभी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जिससे आपका जो टॉपिक्स है वो क्लियर होकर चले। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर सेवनटीन, जहाँ पे हम बात करते हैं परिवर्तित रोमन साम्राज्य के बारे में। रोमन साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार से हुआ, सेम क्वेश्चन ऊपर में भी क्वेश्चन आता है विस्तार के बारे में, यहाँ पे भी क्वेश्चन आता है रोमन साम्राज्य के विस्तार के बारे में। जहां पे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आता है कि क्वेश्चन टॉपिक यहाँ पे चार टॉपिक इंपॉर्टेंट आते हैं। पहला टॉपिक ये रहता है कि तीसरी शताब्दी तक रोमन साम्राज्य का विस्तार के बारे में। तीसरी शताब्दी तक रोमन साम्राज्य का विस्तार कितना हुआ था, तीसरी शताब्दी तक रोमन साम्राज्य में क्या क्या चीजें थी, किस तरह से बढ़ा था, उसका क्षेत्रीय स्तर क्या था, वो आपको यहाँ पे बताना होता है। यहाँ पे दूसरा टॉपिक रहता है परिवर्तित रोमन साम्राज्य का राज्य और प्रशासन के बारे में। अब यहाँ पे रोमन साम्राज्य के अंदर में चेंज हुआ, परिवर्तन हुआ, उसके बाद वहां पे जो साम्राज्य था उसके अंदर में राज्य और प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार का था, क्या परिवर्तन देखने के लिए मिला, ये आपको डिफाइन करना होता है। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यहाँ पे अगला आ जाता है यहाँ पे रोमन साम्राज्य का निम्न वर्ग और दासों की स्थिति के बारे में। ये वाला क्वेश्चन पिछली बार भी आया था आपके एग्जाम के अंदर में, तो इसको स्टडी करके चलना है कि रोमन साम्राज्य के अंदर में निम्न वर्ग और दासों की स्थिति किस प्रकार की थी, किस प्रकार से दासों को यहाँ पे ट्रीट किया जाता था, निम्न वर्ग और दासों के अंदर में कंपैरिजन करना है, उनके पास क्या राइट्स दिए गए थे, क्या अधिकार थे, ठीक है, वो आपको यहाँ पे बता देना है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म की स्थापना, ये भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इसको आपको अच्छे से स्टडी करना होगा, ठीक है। तो ईसाई धर्म की स्थापना क्यों हुई, ईसाई धर्म की स्थापना के पीछे रीजन क्या थे, जो भी शासक थे उन्होंने ईसाई धर्म को सपोर्ट क्यों किया, क्या रीजन था सपोर्ट करने का। मेनली अगर हम बात करें तो ईसाई धर्म का स्थापना का पीछे मेन शासकों के अंदर में डर था अपनी सत्ता गंवाने का। उनके मन में डर था कि अगर हम ईसाई धर्म को सपोर्ट नहीं करेंगे, अगर हम ईसाई धर्म को अपने राज्य में अपनाएंगे नहीं, तो शायद जो मेरी सत्ता है कहीं ना कहीं हम खो दें, ठीक है, हमें शासन से हाथ धोना पड़े, हमारा तख्ता पलट हो सकता है, हमारे खिलाफ विद्रोह हो सकता है, जिसके बाद ईसाई धर्म को अपनाएगा। इस विद्रोह का रीजन क्या होता था, ये उनके माइंड में डर था कि जो ईसाई धर्म के है, अंदर है जो विचारधारा लोगों के सामने प्रस्तुत की जा रही है, लोगों के सामने जो विचारधारा प्रेजेंट की जा रही है, उसके अंदर में कुछ ज्यादा ही मतलब पॉजिटिव वाइब देखने के लिए मिल रही है, लोगों के अंदर में सद्भावना की बात की जा रही है, और जो हमारा शासनकाल का जो व्यवस्था है ना वो थोड़ा नेगेटिव वाइब के अंदर में आता है। तो जिसके बाद यहाँ पे लोगों के ऊपर में कितना ज्यादा इंपैक्ट देखा जा रहा था ईसाई धर्म का, जिसके बाद शासकों ने यहाँ पे ईसाई धर्म की स्थापना करी, ईसाई धर्म को अपनाया गया, ठीक है, राज्य के अंदर में लागू किया गया, प्राथमिक धर्म के तौर पर ईसाई धर्म को अपनाया गया। तो क्या रीजन थे उसके बारे में आपको स्टडी करने के लिए मिलेगा इस चैप्टर के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर 18 जहां पे हम बात करते हैं अरब संसार के बारे में। अरब संसार के अंदर में इस्लाम धर्म का उदय किस प्रकार से हुआ, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। इस्लाम धर्म का उदय किस प्रकार से हुआ, और एक टॉपिक ये भी रहता है जब आप इस्लाम धर्म के उदय के बारे में पढ़ोगे ना कि इस्लाम धर्म का उदय किस प्रकार से हुआ, क्वेश्चन ऑफ द वीडियो, इस्लाम धर्म का उदय कब हुआ और किसके द्वारा इस्लाम धर्म की स्थापना की गई। सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा ईजी क्वेश्चन बच्चों वाला, आप उसको कमेंट करके बताइए, देखते कितने स्टूडेंट को इसका आंसर पता है। अगर आपको नहीं पता ना तो मैं रिक्वेस्ट यही करूंगा कि इस आंसर को जान लें, ठीक है, क्योंकि बहुत ही इजी क्वेश्चन है और नहीं पता गूगल कीजिए जिससे आपको आंसर पता चल सके, और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या आंसर है, इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई और किसके द्वारा स्थापना की गई, ठीक है। इस्लाम धर्म का उदय किस प्रकार से हुआ, उदय का रीजन क्या था, ठीक है, ये सारा कुछ आपको स्टडी करना है। और उदय कब, कैसे, कहाँ पे हुआ, क्या रीजन था, किस तरह से विस्तार हुआ, ये पूरा यहाँ पे आपका जाता है। पर उदय के साथ साथ में एक क्वेश्चन ये बनकर आता है कि पूरा एक टाइम पीरियड है, अब इस टाइम पीरियड के अंदर में यहाँ पे इस्लाम धर्म का उदय हुआ और इस तरह से आगे बढ़ा, ठीक है, पर इस्लाम धर्म के उदय से पहले का जो ये पूरा टाइम पीरियड है, ये पूरा टाइम जोन है विदाउट इस्लाम धर्म है, तो इस समय पे किस प्रकार का अरब संसार था, किस तरह से अरब संसार ग्रो अप कर रहा था, क्या चीजें थी, क्या व्यवस्था था, किस प्रकार का समाज था, लोगों का जीवन व्यापन का आधार किस प्रकार का था, ये आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है, समझ में आता है। चलिए चैप्टर नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है आपके। चैप्टर नंबर 19 जहां पे हम बात करते हैं चीन के बारे में, हमारा पड़ो हमारा पड़ोसी देश चीन। यहाँ पे दो टॉपिक इंपॉर्टेंट आते हैं, पहला टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको हम लेके चलते हैं, ठीक है, कन्फ्यूशियसवाद के बारे में। भैया कन्फ्यूशियसवाद है क्या? चीन के अंदर में कन्फ्यूशियसवाद कोई धर्म नहीं है, एक आइडियोलॉजी है, ठीक है, एक विचारधारा है, पर लोग इसको बहुत बड़ी मात्रा में फॉलो करते हैं, एक धर्म के तौर पे इसको माना जाता है, पर कोई ये धर्म नहीं है, ठीक है। कन्फ्यूशियसवाद कोई धर्म नहीं है, एक विचारधारा है। जैसे गांधी जी थे, गांधी जी की विचारधारा थी सत्य अहिंसा, ये सब जो भी विचारधारा थी।
सेम उसी तरह से कन्फ्यूशियसवाद एक विचारधारा है जिसके अंदर में चीन के बारे में बात की जाती है, चीन के इतिहास लेखन के बारे में बात की जाती है कि एक किस प्रकार से ना मतलब एक ग्रुप माइंडसेट के साथ में हम चीजों को प्रेजेंट कर सकते हैं, किस तरीके से हम बता सकते हैं, ठीक है, उसके बारे में बात की जाती है। एक मतलब जो आपका पौराणिक चीजें किस प्रकार की हैं, रियलिटी क्या है, ट्रुथ ऑफ रियलिटी क्या है चीजें है, उसके बारे में बात की जाती है। एक जीवन व्यापन करने के, करने का आधार क्या है, किस तरीके से आप कर सकते हो, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना होगा। यहाँ पे चीन के अंदर में जो सामान्य धर्म की विशेषता क्या है ये आपको पढ़ने के लिए मिल जाता है। तो पहला वाला जो टॉपिक है ना, सॉरी कन्फ्यूशियसवाद का, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको ये स्टडी करके चलना है, ठीक है। चीन के अंदर में जो समाज का और किसानी समाज है, चीनी समाज और समाज का जो सामान्य किसान समाज है जो, उसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है कि चीन का जो समाज है किसानों का, वो किस प्रकार से विकास कर रहा है, उसके बारे में भी क्वेश्चन बनकर आता है। तो ये थोड़ा सा पढ़कर आना है और नॉर्मली इस वाले चैप्टर के अंदर में कन्फ्यूशियसवाद इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। ये जो तीन चैप्टर आपको दिख रहे हैं ना, ये तीनों चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर में से एक है, ठीक है। तीनों चैप्टर को अच्छे से स्टडी करना है। इसके अंदर में क्वेश्चन आता है पहला चैप्टर 20, चैप्टर नंबर 20, जहां पे हम बात करते हैं सामंतवाद के विभिन्न दृष्टिकोण के बारे में। सामंतवाद, फ्यूडलिज्म व्यवस्था के बारे में हजारों वीडियोस यूट्यूब पे लाखों वीडियोस मिल जाएंगे। हमारे चैनल पे 15 से 20 वीडियोस सामंतवाद के टॉपिक के ऊपर मैं करवाए गए। आपके इस बुक के टॉपिक को भी मैंने कवर करवा रखा है। सामंतवाद का नहीं देखा तो जाकर देखें, जिससे आपको ये टॉपिक भी क्लियर होकर चले। सामंतवाद के विभिन्न दृष्टिकोण क्या है, ठीक है। इसके अंदर में टोटल चार टॉपिक बनकर आते हैं पहले वाले चैप्टर के अंदर में। यहाँ पे हम बात करते हैं यूरोप के अंदर में सामंतवाद का उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है। यूरोप के अंदर में सामंतवाद के उदय होने का रीजन क्या था, किस प्रकार से उदय हुआ, पिरेन की अवधारणा क्या है सामंतवाद को लेकर, मार्क ब्लॉक के अनुसार सामंतवाद है क्या, और सामंती क्रांति क्या कहा जाता है जॉर्ज डूबी के द्वारा में सामंती क्रांति की अवधारणा किस प्रकार से प्रस्तुत की गई, ये करके टोटल चार टॉपिक यहाँ पे बनकर आते हैं। चारों टॉपिक को आपको स्टडी करना है और इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगले यहाँ पे चैप्टर नंबर, अगर मैं चैप्टर नंबर 21 के बारे में बात करूं, चैप्टर नंबर 21 जहां पे हम बात करते हैं आ, सामंत के रूप में संरचनाओं के बारे में, ठीक है। सामंतवाद रूप और संरचना, वो किस प्रकार का उसका स्ट्रक्चर है, किस प्रकार से उसका पूरा प्रकृति है, उसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो टॉपिक आते हैं। दोनों टॉपिक कुछ खास नहीं है, बट कई बार यहाँ पे टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पर पूछा जाता है कि फीफ की प्रकृति क्या है, नाइट क्या होता है, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। मैनर क्या होता है, नाइट क्या होते हैं, सामंतवादी व्यवस्था क्या है, ये क्वेश्चन इस वाले चैप्टर के अंदर बनकर आता है। कई बार क्वेश्चन ये वाला बन जाता है कि सामंतवादी व्यवस्था बताइए, सामंतवादी व्यवस्था के अंदर में क्या क्या चीजें आते हैं, फीफ किस तरह से वर्क करता है, मैनर किस तरह से वर्क करता है, नाइट किस तरह से वर्क करते हैं, इसके बारे में आपको बताना है। आप आई होप सो आपको पता होगा फीफ मैनर नाइट के बारे में, क्योंकि ये आपने आठवीं क्लास में ही पढ़ा है। आठवीं क्लास के अंदर प्रॉपर सामंतवाद के फीफ नाइट के बारे में चैप्टर इलेवंथ में पढ़ा है आपने, नहीं पढ़ रखा है वीडियो डाल रखा है, वहां से आप देखें, उसको आपको समझ में आएगा, ठीक है। और नॉर्मली एक तीनों जो होते थे एक तरह से व्यवस्था होती थी जो अलग अलग तौर पे डिग्नेटेड वर्क दिया जाता था कि आपको ये काम करना है, ठीक है। तो किस तरह से फीफ, नाइट और मैनर होते थे उनके बारे में आपको बताना है, ठीक है। समझ में आता है? आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 22, जहां पे हम बात करते हैं सामंतवाद के चरण के बारे में कि सामंतवाद के चरण क्या है। अब सामंतवाद के प्रमुख अगर चरणों की बात करें तो सामंतवाद के जो चरण है ना, दो चरण के अंदर में सामंतवाद को डिवाइड किया जाता है। सामंतवाद को हम दो चरण के अंदर में डिवाइड करते हैं। प्रमुख चरण की अगर हम बात करें, दो चरण के अंदर में आते हैं। पहला जो चरण है नौ से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी तक का चलता है, नौ के नौ से लेकर ग्यारह तक का पूरा जो टाइम पीरियड है वो सामंतवाद के अंदर में आ जाता है पहले चरण के अंदर में। दूसरा चरण रहता है आपका ग्यारह से लेकर चौदह तक का, ठीक है, ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी तक का जो पूरा टाइम पीरियड है ये दूसरे चरण के तौर पे यहाँ पे सामंतवाद का हम यहाँ पे मान के चलते हैं, ठीक है। तो दोनों चरण को डिफाइन करना है। अगर क्वेश्चन आपका बनकर ही आ रहा है कि सामंतवाद के प्रमुख चरणों को बताइए, तो यहाँ पे आपको फर्स्ट और सेकंड दोनों को बताना है। अगर कई बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि सामंतवाद के प्रथम चरण को डिफाइन कीजिए या सामंतवाद के द्वितीय चरण को डिफाइन कीजिए, तो आपको पर्टिकुलर प्रथम और द्वितीय को डिफाइन करना होगा अलग अलग, क्वेश्चन अलग अलग बनकर आए तो, ठीक है। क्वेश्चन कई बार ये भी बनकर आता है कि सामंतवाद के प्रथम चरण को बताइए, या फिर कई बार ये बन जाता है सामंतवाद के द्वितीय चरण को बताइए। तो जो पूछा जा रहा होगा वो बताइए, और सिंपल पूछ के आता है कि सामंतवाद के प्रमुख चरणों को बताइए, तो आपको दोनों को डिफाइन करना होगा। तो अच्छे तरीके से आपको ये स्टडी करना है। टाइम पीरियड रहेगा नौ से ग्यारह शताब्दी तक का और ग्यारह से चौदह शताब्दी तक का बीच का टाइम पीरियड सामंतवाद के अंदर में आ जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये chapter number two by twenty two ये वाला इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका रहने वाला है। साथ ही साथ मैं बात करूं चैप्टर नंबर 23, जहां पे हम बात करते हैं व्यापार और सामंतवाद के ह्रास के बारे में। तो पिरेन की क्या अवधारणा है सामंतवाद के ह्रास का लेकर, सामंतवाद का पतन किस प्रकार से हुआ, ठीक है। यहाँ पे पिरेन के अंतर्गत व्यापार, जो सामंतवाद के अंदर में व्यापार के अंतर्गत किस तरह से पतन हुआ, ठीक है। और बेल्जियम के जो इतिहासकार थे उनका क्या आइडियोलॉजी थी। पिरेन कौन थे? तो बेल्जियम के इतिहासकार हैं। यहाँ पे ना कई बार ये भी पूछा जाता है कि बेल्जियम के इतिहासकार के द्वारा क्या माना गया, तो यहाँ पे बेल्जियम मतलब हेनरी पिनेर की बात की जा रही है, ठीक है। तो हेनरी पिनेर जो 1920 से लेकर 1930 के बीच में सामंतवाद के ह्रास के ऊपर में उन्होंने अपनी अवधारणा व्यक्त करी थी, तो उनकी अवधारणा क्या थी सामंतवाद के पतन को लेकर, ठीक है, किस तरह से व्यापार का मेन रोल था सामंतवाद के पतन के अंदर में, ये यहाँ पे आ जाता है। तो ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, आपको इसको भी स्टडी करके चलना है, ठीक है, समझ में आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 24, जहां पे हम बात करते हैं समुद्री व्यापार के बारे में। समुद्री व्यापार है क्या भैया, किस तरह से ग्रो अप किया समुद्री व्यापार, मतलब भारत का समुद्री व्यापार पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में किस प्रकार का था, और भारत का समुद्री व्यापार के ऊपर में, ठीक है, समुद्री समुद्री व्यापार है यहाँ पे ना, ये बीच में एक्स्ट्रा आ गया, समुद्री समुद्री व्यापार के अंदर में, समुद्री व्यापार के अंदर में पुर्तगालियों का प्रभाव किस तरह से। तो दो टॉपिक आते हैं, भारत का समुद्री व्यापार और भारत के समुद्री व्यापार के ऊपर में पुर्तगालियों का प्रभाव। इसके अंदर में अगर मैं बात करूं ट्वेंटी फोर चैप्टर के अंदर में, तो यहाँ पे आता है इस्लाम के उदय तथा समुद्री व्यापार के बारे में। इस्लाम के उदय के साथ में समुद्री व्यापार के ऊपर में क्या इंपैक्ट पड़ा, यहाँ पे तो भारत के संदर्भ में दो टॉपिक पढ़ रहे हो ना, साथ ही साथ यहाँ पे एक टॉपिक ये भी बनता है इस्लाम के उदय के साथ में समुद्री व्यापार के ऊपर में क्या इंपैक्ट पड़ा, और भारत का जो ये वाला टॉपिक है ना पंद्रहवीं शताब्दी का समुद्री व्यापार, ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो भारत का समुद्री व्यापार किस प्रकार का था और इस्लाम के उदय के साथ में समुद्री व्यापार के ऊपर में क्या प्रभाव पड़ा, ये भी क्वेश्चन बनकर आता है, क्योंकि वो उनके उदय के साथ में समुद्री व्यापार के अंदर में काफी हलचल देखा गया, ठीक है। तो ये क्या चीजें थी, किस तरह से इंपैक्ट पड़ा, ये आपका क्वेश्चन रहता है। चैप्टर नंबर 25 जहां पे हम बात करते हैं व्यापारिक समुदाय के बारे में। भारत का जो बनिया समुदाय था, व्यापारिक समुदाय था, वो किस तरह से ग्रो अप हुआ। आज के समय में सबसे कंजूस व्यक्तियों के अंदर में भारत का बनिया समुदाय आता है, ठीक है। बंज भारत का जो व्यापारिक समुदाय था, भारत बंजारे समुदाय थे, बनिया समुदाय थे, उसको हम यहाँ पे काउंट अप करते हैं, ठीक है। जो बंजारे लोग होते हैं वो भी यहाँ पे आते हैं, ठीक है। तो ये वाले टॉपिक कई बार ना टिप्पणी के अंदर में आ जाता है बंजारों वाला, कि भारत का जो बंजारा तथा व्यापार समुदाय है वो बताइए, बनियों का समुदाय बताइए, तो इसके अंदर में इसको पढ़ना है। कुछ खास टॉपिक नहीं रहता, बट कई बार टिप्पणी के अंदर में पूछा जाता है। चैप्टर नंबर 26 जहां पे हम बात करते हैं वाणिज्यिक प्रथाओं के बारे में, जहां पे हम बात करते हैं यूरोप का वाणिज्यिक प्रथा और उसके मार्ग के बारे में, किस प्रकार से व्यापार किया जाता था। यूरोप का जो व्यापारिक व्यवस्था था, वाणिज्यिक प्रथाओं के अंदर में व्यापार करने का तरीका क्या था, किस तरह से व्यापार किया जाता था और व्यापार मार्ग, कौन से व्यापार मार्ग का उपयोग किया जाता था व्यापार के लिए, किन चीजों पे आधारित उनका व्यापार व्यवस्था था, इससे रिलेटेड यहाँ पे टॉपिक आपका बनकर आता है, क्वेश्चन बनकर आता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। चैप्टर नंबर 27 की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे हम बात करते हैं शिल्प उत्पादन के बारे में, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। शिल्प उत्पादन, मध्य युग में भारत के अंदर में सूती कपड़ा उद्योग का विकास किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से शिल्प उत्पादन का विकास हो रहा था, क्या दौर था शिल्प उत्पादन का, इसको हम यहाँ पे बात करते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको पढ़ के चलना है। चैप्टर नंबर 28 जहां पे हम बात करते हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी तथा ज्ञान का विस्तार के बारे में, किस तरह से विज्ञान, प्रौद्योगिकी और ज्ञान का विस्तार हुआ, विकास हुआ। क्वेश्चन यहाँ पे यही बनकर आता है कि विज्ञान के क्षेत्र में आधुनिक विश्व के बारे में क्या परिवर्तन देखने के लिए मिलता है, क्या इंपैक्ट था, क्या विशेषता रही आधुनिक विश्व के अंदर में, विज्ञान का रोल क्या है, साइंस का रोल क्या है, किस तरह ज्ञान का, इंटेलिजेंस का रोल है, किस तरह से चीजें हैं चल रही हैं, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। टिप्पणी में भी पूछा जाता है, कई बार मेन क्वेश्चन के तौर पर भी यहाँ पे आता है। तो आपको सिर्फ यहाँ पे इंपॉर्टेंस ऑफ साइंस बताना है कि विज्ञान के क्षेत्र में हुए आधुनिक विकास किस प्रकार से परिवर्तन देखने के लिए मिला। पहले खेत जोतने के लिए हल का उपयोग करते थे, आज ट्रैक्टर से वो खेत जोता जाता है, तो क्या परिवर्तन है। पहले हम चांद को दूर से बैठ के देखते थे, आज हम सैमसंग का फोन आ रहा है कि आप फोन में बस फोटो खींचो, पूरा पास आ रहा है चांद, ठीक है। तो अलग अलग तरीके से किस तरह से हम ग्रो अप हुए, किस तरह से विकास हुआ हमारा, इसके यहाँ पे विकास के चरणों में हम यहाँ पे बात करते हैं। चैप्टर नंबर 29 जहां पे हम बात करते हैं धार्मिक संस्थाओं के बारे में, तो प्रोटेस्टवाद का जन्म किस प्रकार से हुआ, प्रोटेस्टवाद के जन्म के पीछे क्या रीजन थे, किस प्रकार से प्रोटेस्टवाद को देखा जाता है, ये यहाँ पे टॉपिक बनकर आता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, टिप्पणी बेस के तौर पे भी यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे चैप्टर नंबर थर्टी के बारे में बात करूं तो आधुनिक विश्व की संक्रमण, आधुनिक विश्व के अंदर में क्या संक्रमण हुआ, आधुनिक विश्व के आज के समय में आप क्या समझते हो। देखो आज का जो आधुनिक विश्व है ना, वो विश्व वैश्वीकरण के कारण से, ग्लोबलाइजेशन के कारण से ग्राम समुदाय के तौर पे विकसित हो चुका है। ग्राम समुदाय मतलब क्या होता है, एक गांव के अंदर में जितने भी लोग रहते हैं ना, सब ये लोग एक दूसरे को जानते हैं, वो इतनी अच्छे से एक दूसरे को जानते हैं कि किसके घर में क्या बना होगा किस टाइम ना, वो ये बता सकते हैं।
किसके घर में, अगर गांव के अंदर में जनगणना होता है ना, तो ऐसा नहीं होता कि सबके घर में जा जाके पूछेंगे भैया तुम्हारे घर में कितने लोग हैं, ऐसा नहीं पूछा जाता। एक व्यक्ति को पकड़ा गांव के, वो अपने घर में बैठा के ना पूरे गांव की डिटेल बता देगा, पूरे गांव का ना पूरा सात जन्म का ना कुंडली, बाप दादा परदादा सबको गिनवा देगा। हमारे बिहार में तो ऐसा ही होता है, ठीक है। तो ये मतलब एक नेचर है। तो आज का जो आधुनिक विश्व है ना, वो किस प्रकार से वैश्वीकरण के कारण से ग्रामीण समुदाय के अंदर में परिवर्तन हो गया, आधुनिक विश्व से जो आज का हमारा आधुनिक विश्व, उससे हम क्या समझते हैं, ठीक है। आधुनिक विश्व के और संक्रमण मतलब आज किस तरह हम टेक्नोलॉजी से आश्रित हो चुके हैं, किस तरह से हम चीजें ग्रो अप कर रहे हैं, किस तरह से हम जुड़े हुए हैं सब एक दूसरे से, ठीक है, व्यापार किस तरह से, व्यापारिक व्यवस्था किस प्रकार की है, इसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर 21 जहां पे हम बात करते हैं जनसंख्या प्रवृत्ति और संक्रमण के बारे में। मध्यकाल में जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन किस प्रकार से आया, परिवर्तन दो तरह से देखा जाता है। एक परिवर्तन विकास का कि जनसंख्या बढ़ गई, दूसरा डाउन का कि आपका डाउनफॉल हुआ जनसंख्या के अंदर में। अगर विकास हो रहा है तो क्या माना जाता है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, वहां का जो तकनीक है ना, तकनीकी तौर पे विकसित हुआ, स्वास्थ्य अच्छा मिला, बाकी चीजें अच्छी थी, जिसके कारण से वहां पे जनसंख्या के अंदर में विस्तार हुआ। कई बार क्या होता है कि आ, मतलब जब ज्यादा ना लिटरेसी भी कम, रेट कम हो जाता है ना, तब भी वहां पे जनसंख्या बढ़ता है। अब यहाँ पे पाकिस्तान की जनसंख्या बढ़ बढ़ रही है, ठीक है। भारत का तो समझ में आता है कि हमारा समय के साथ में जीडीपी बढ़ा, बाकी चीजें बढ़ी, तकनीकी तौर पे विकसित हुआ, बाकी फर्म्स आई और अलग अलग तरीके से हम विकास करें तो हमारा जनसंख्या बढ़ा। चीन का भी समझ में आता है, बाकी देशों का भी समझ में आता है। पाकिस्तान का फॉर एग्जाम्पल अगर आप लेके चलो, कंपेयर करो, तो पाकिस्तान का जिस स्पीड से जनसंख्या बढ़ा है उस स्पीड से उसके देश की इकोनॉमी कहीं पे ग्रो होते हुए नहीं दिखती है, ठीक है। हमारा एक जो भारत की जो एक बड़ी कंपनी है ना, कोई भी एक कंपनी उठा के लेके चले जाओ, रिलायंस ले लो, टाटा ले लो और पूरा पाकिस्तान ले लो, बात बराबर, दोनों कंपनी पैरेलल आपको देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। उनके जो पूरी वैल्यू, कंपनी के जो वैल्यूएशन निकलेगी ना, पाकिस्तान की valuation equal to Indian companies valuation equal आपको देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है, समझ में आता है। तो किस तरीके से जनसंख्या का ना जो अपवर्ड था और डाउनवर्ड था वो आपको समझ के चलना है, ठीक है। अगर जनसंख्या के अंदर में विकास हो रहा है तो विकास का रीजन मेनली ये देखा जाता है कि जी जीडीपी जो व्यवस्था है उसके अंदर में विकास हुआ, भारतीय अर्थव्यवस्था के अंदर मतलब देश की अर्थव्यवस्था ग्रो करी, ये रीजन देखा जाता है। और जो संस्थाएं हैं इसकी वो अच्छे से कार्य कर रही हैं, स्वास्थ्य इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा मिल रहा है। अगर हॉस्पिटल अच्छे नहीं है तो जो भी अगर कोई बच्चा जा रहा है पैदा होने के लिए या कुछ भी जा रहा है, मरीज जा रहा है, ये बीमार है, अगर स्वास्थ्य व्यवस्था अच्छा नहीं है तो मरेगा ना आदमी, तो मरेगा तो जनसंख्या गिरेगा ना। अगर अच्छी व्यवस्था है, अच्छा चीजें हैं, तो नॉर्मल सी बात है उसकी जन लाइफ लाइन बढ़ेगी, जनसंख्या बढ़ा रहेगा आगे देश के अंदर में। तो ये चीजें, तो किस तरीके से संक्रमण हुआ, परिवर्तन किस प्रकार से देखा गया, चाहे अपवर्ड हो चाहे डाउनवर्ड हो, दोनों के अंदर में आपको स्टडी करके चलना है। और ये जितने भी इधर के लास्ट के चैप्टर्स है ना, वो सारे आपको खुद सेल्फ स्टडी वाले हैं। सेल्फ स्टडी करने मतलब क्या, आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हो, अपने दिमाग के आधार पर, अपनी चीजों के आधार पर किस तरह से क्या चीजें हो सकती हैं उसके आधार पर आपको इसका आंसर देना है, ठीक है। कोई बुक का वो नहीं देखना है कि बुक के अंदर में क्या लिखा हुआ है, बुक का हेल्प लो, बट बहुत सारी चीजें आपको ना अपने थिंकिंग के बेस पर और आज के करंट सिचुएशन के बेस पर भी यहाँ पे आंसर दे के चलना है, ठीक है। ये नहीं कि सर आपने तो कुछ और बताया, बुक में कुछ और लिखा हुआ है। यार आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हो ना, आप खुद आंसर समझो क्या चीजें हैं। शहरीकरण चैप्टर नंबर थर्टी टू, जहां पे हम बात करते हैं शहरीकरण के बारे में, तो मध्यकाल के अंदर में यूरोप में शहरों का विकास किस प्रकार से हुआ, समाज, अर्थव्यवस्था और प्रशासन का विकास किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन बनकर आता है। यूरोप की जो पूरी जो विकास का चरण था ना, समाज, अर्थव्यवस्था, ठीक है, और प्रशासन का, इसको यहाँ पे आपको डिफाइन करके चलना है। टॉपिक सही है, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा भी जाता है। यहाँ पे चैप्टर नंबर थर्टी थ्री जहाँ पे हम बात करते हैं युद्ध कौशल, संचार प्रौद्योगिकी के बारे में। युद्ध कौशल है कि भैया, पर बारूद क्रांति किस प्रकार की रही, ठीक है, बारूद बारूद क्रांति के इंपॉर्टेंस क्या थे। अब देखो पहले जो युद्ध हुआ करते थे, आज से अगर आप देखोगे 200-300 साल पहले राजा महाराजाओं के टाइम पे, तो घोड़े और हाथियों से युद्ध होते थे, राजा महाराज इधर तलवार से आ गए। उससे ही पहले अगर द्वैता त्रेता युग में जाओगे, ठीक है, द्वापर त्रेता युग में जाओगे, तो वहां पे क्या होता था कि अलग अलग तरह के ब्रह्मास्त्र चलाए जाते थे, बाण, भाले और अलग अलग तरीके से चीजें होती थी। सबके पास में अलग अलग देवीय शक्ति होती थी, ठीक है, सब देवी देवताओं को प्रसन्न करके शक्ति प्राप्त करते तो उससे युद्ध करते थे। समय के साथ में परिवर्तन हुआ, राजा महाराजा आए, वो तलवार, हाथी, घोड़े से लड़ाई करने लगे, खून खराबा होता था, युद्ध करते थे। उसके बाद में वर्ल्ड वॉर का टाइम आ जाता है, वर्ल्ड वॉर के अंदर में बम तो बारूद यूज किया जाने लगा। उसके बाद में क्या होता है, परमाणु बम के साथ में वर्ल्ड वॉर खत्म होता है। शीत युद्ध का टाइम शुरू होता है, जहां पे एक तरह से मेंटली वॉर प्रिपेयर किया जाता है, किस तरह से मेंटली वॉर लड़ा जा रहा है। आज का जो वॉर है ना, वो डिजिटली लड़ा जा रहा है। पहले ईस्ट इंडिया कंपनी आई और हमें गुलाम बनाई, ईस्ट इंडिया कंपनी फिजिकली आकर हमें गुलाम बनाई, वहां पे खुद उपस्थित हुआ और 200-300 लोगों ने मिलकर पूरे भारत को गुलाम बना दिया, पूरे भारत को 200 सालों तक गुलाम बना के रखा। पर आज भी हम गुलाम हैं, पर हम फिजिकली नहीं डिजिटली गुलाम बन रहे हैं। डिजिटली कैसे? फेसबुक चला रहे हो, यूट्यूब चला रहे हो, यूट्यूब पे वीडियो डालने वाला हूं ना, ठीक है, ये किसका है? किसी ना किसी तरीके से सेम तो व्यापार ही तो कर रही थी ईस्ट इंडिया कंपनी, गुलाम बनाकर ऐसा नहीं था कि हमें जेल में डालने लगी, बाकी चीजों तो बाद में हुआ, ठीक है, पर नॉर्मली वो तो आई व्यापार करने के लिए थी ना, उसका मोटिव तो व्यापार करना ही था ना, हमारे देश को खोखला ही करना था ना। आज हम चीन से सामान खरीद रहे हैं, बाकी जगह से सामान खरीद रहे हैं, अलग अलग तरह का यूज कर रहे हैं, चीजें यूज कर रहे हैं। कहीं ना कहीं अगर आप जो भी यूज कर रहे हो ना, हर चीज आपके घर में अगर कहीं भी नजर मारोगे ना, तो हर चीज में से ना एक चीज ऐसे निकलेगी, हर मतलब आपकी दूसरी चीज ना चीन की होगी, नहीं तो बाहर विदेशी चीज में से आपको एक चीज मिलने वाली है। हर चीज आपके देश की नहीं है, ठीक है, ये मान के चलिए। अब अपने घर के अंदर में आप देखोगे तो ठीक है, अगर आप कोई कह रहे हो ना बुक भी यूज कर रहे हो, तो बुक के जो जिस मशीन में छपी है ना बुक, क्या पता वो मशीन भी चीन से आई हो, जापान से आई हो, ठीक है, ये हो सकता है, कोरिया से आई हो।
यूएस से आई हो, ये पॉसिबल हो सकता है आपकी प्रिंटिंग मशीन जो भी जिस बुक में जिससे प्रिंटिंग मशीन से बुक छप कर आई है। तो अब यहाँ पे ना क्वेश्चन ये बनकर आता है कि युद्ध कौशल और संचार प्रौद्योगिकी, मतलब किस तरह से परिवर्तन हुआ समय के साथ में, युद्ध के अंदर में परिवर्तन क्या देखा गया, बारूद क्रांति किस प्रकार का है, संपूर्ण संपूर्ण युद्ध किसे कहते हैं, ठीक है, संपूर्ण युद्ध होता क्या है, संपूर्ण युद्ध के अंदर में किस प्रकार से चला चलता है चीजें, ये चीजें यहाँ पे रहती है, तो उसको आपको पढ़ना है। और जो आज का युद्ध है ना, हम डिजिटली लड़ रहे हैं, ठीक है, हमारा जो लड़ाई है ना आज के समय का डिजिटली लड़ाई हो चुका है, तो ये आपको यहाँ पे बताना है। लास्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 24, जहाँ पे हम बात करते हैं नातेदारी और परिवार का ढांचा के बारे में। नातेदारी व्यवस्था क्या है, परिवार का ढांचा किस प्रकार से है, ये क्वेश्चन बनकर आता है। इसके अंदर में जो टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है, विवाह संबंधित कानून के बारे में, धार्मिक कानून के बारे में, धार्मिक कानून किस प्रकार के, विवाह संबंधित कानून किस प्रकार के, ये टॉपिक यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर ये जो पूरे इंपॉर्टेंट टॉपिक का सीरीज था ये खत्म होता है। ऑलमोस्ट मैंने यहाँ पे आपका ना 60 प्लस टॉपिक को कवर किया है, आपको बताया है कि इस पूरे चैप्टर के अंदर में ये है। अब इस वीडियो का बेनिफिट क्या हो सकता है आपके लिए, आप अगर इस वीडियो को देखोगे तो आपको रफली समझ में आ जाएगा ये टॉपिक आपको इस चैप्टर में कवर करने, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इससे ये समझ में आएगा, आप उसको डायरेक्टली स्टडी कर सकते हो। सारी वीडियोस ऑलमोस्ट हमारे चैनल पे अवेलेबल है, वहां से आप देख सकते हो। MA History की वीडियोस सभी बुक्स की आपको मिल जाएंगे, वो देखो। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है कि अगर आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखते हो The E Nub के ऊपर में मेंबरशिप लेने के बाद, ठीक है, तो आपको उससे बहुत ज़्यादा परिवर्तन अपने अंदर में देखने के लिए मिलेगा। आप नंबर अच्छे से बूस्ट कर पाओगे अपने, ठीक है। आप पीछे के कमेंट बॉक्स अगर आप देखोगे ना, कमेंट जाके देखोगे उन वीडियोस के, तो क्या स्टूडेंट का रिस्पॉन्स रहा है उससे आपको समझ में आ जाएगा। और लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस ना ये कभी पुरानी नहीं होती कि सर आपने 2022 तक का करा रखा है, 2023 तक का करा रखा है, आगे के क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करवा रखे हैं, तो उन वीडियोस को देखो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मेंबरशिप लेना जरूरी है क्योंकि ज़्यादातर वीडियोस अब मेंबरशिप के अंदर में The E Nub के ऊपर में जाने वाली है, तो आपको मेंबरशिप लेना जरूरी है। मेंबरशिप जरूर लीजिए और जितने भी आपके दोस्त हैं, ग्रुप हैं, उनके अंदर में हमारी वीडियो जरूर शेयर कीजिए, जिससे वो भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। यहाँ पर वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.